नेगेटिव बोलने के बाद हम अक्सर पछताते हैं।
हम्म। हम्म।
यदि हम राम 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 चलते जाएंगे तो पता नहीं रहेगा हमें रुकना कहाँ है।
हम्म।
मैंने समय का हमेशा सदुपयोग किया। तो समय सबके पास, चाहे वो अंबानी हो, अडानी हो, चाहे साधारण मजदूर हो, चौबीस घंटे हैं। पहले के ज़माने में लोग इसकी इस ऊर्जा का उपयोग सिर्फ हीलिंग के लिए करते थे और ये विद्या हमारी भारत की है, क्योंकि हमारे ऋषि मुनि इतनी तपस्या करते थे कि उनके हाथों में, उनके भीतर इतना पावर होता था कि वो टच करके लोगों को हील कर देते थे।
हम्म। हम्म। नमस्ते, जय हिंद। मेरा नाम है जय और ये है The Awaara Musaafir show, एक ऐसा podcast जहां हम बात करते हैं भारत के पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर की। आज का ये कॉन्वर्सेशन बहुत ही ज़्यादा खास है क्योंकि इसे मैंने किया एक बहुत ही ज़्यादा स्पेशल इंसान के साथ। इस एपिसोड में मैं बात कर रहा हूँ Rajeshwari जी Modi से, जिन्हें प्यार से लोग raj didi कहते हैं। raj didi narayan reiki satsang परिवार की फाउंडर है। वो एक रेकी ग्रैंड मास्टर है और बहुत ही ज़्यादा स्पिरिचुअल पर्सन है। इस कॉन्वर्सेशन के थ्रू raj didi ने मुझे एक चीज़ बहुत अच्छे से सिखा दी, हमारे थॉट्स, वर्ड्स और डीड्स, इन सभी में बहुत ज़्यादा शक्ति होती है। इसीलिए इट इज़ इम्पॉर्टेंट कि हर वक्त हम अपने आप को पॉजिटिव रखने की कोशिश करें। बट ऑफ कोर्स हमारे लिए हर वक्त पॉजिटिव रहना इज़ नॉट पॉसिबल, क्योंकि हम सभी के लाइफ में कई सारी डिफिकल्टीज आती है। तो इन डिफिकल्टीज से हम डील किस तरह से करें और रेकी का इस्तेमाल करके हम हमारी लाइफ में सक्सेसफुल कैसे बने, इसके बारे में आज हमें raj didi ने बताया। raj didi की एनर्जी इतनी ज़्यादा पॉजिटिव है और इतनी ज़्यादा काम एंड पेशेंस वाली है कि जब मैं उनके साथ बैठा हुआ था तो उनकी एनर्जी रेडिएट कर रही थी और मुझ तक पहुंच रही थी, विच इज़ एग्जैक्टली वाई मैं खुद बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हो गया था और मैं खुद बहुत ज़्यादा पेशेंट हो गया था। This is by far one of the best spiritual conversation जो हमने इस चैनल पे किया है। मैं आशा करता हूँ जितने भी लोग इस podcast को देखेंगे उन्हें इस कॉन्वर्जेशन से कुछ ना कुछ सीखने मिलेगा। अगर आप इस चैनल पे नए हैं, हमारा podcast पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए, बिकॉज आपके सब्सक्राइब बटन दबाने से हमें कॉन्फिडेंस मिलता है और ऐसे कॉन्वर्जेशंस करने का। तो चलिए नारायण नारायण बोल के इस podcast की शुरुआत करते हैं। नारायण नारायण दीदी,
नारायण नारायण।
आपसे मिलके बहुत अच्छा लगा। अ, मेरी फैमिली आपकी बहुत ज़्यादा बड़ी फ़ैन है, तो ये podcast जो है, ये इंटरव्यू जो है, ये करने से आने के पहले ही मेरा एक इंटरव्यू हो चुका है घर पे। तो <laughs> सबको बहुत एक्सपेक्टेशंस है कि मैं ये वाला अगर मैंने अच्छे से नहीं किया तो बहुत डांट पड़ेगी घर पे।
ओके, ना वेरी नाइस। हाँ, ओह, wish you good luck.
<laughs> Thank you.
<laughs> हाँ,
तो दीदी, अ, सबसे पहले तो मुझे आपसे यही पूछना है, नारायण नारायण क्यों बोला जाता है?
ये ना हमने बचपन से ही अपने पापा के मुख से सुना है, भगवान का नाम है ये।
हम्म।
और उनको घर से बाहर निकलते हुए देखते थे, वो उसका उच्चारण करते थे नारायण नारायण, और हमसे भी करवाते थे।
हम्म।
और हमसे कहा जाता था कि यदि आप घर से बोल कर निकलते हो नारायण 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 नारायण, तो आपकी हर जगह सुरक्षा हो जाती है, आप सुरक्षा के घेरे में आ जाते हैं।
हाँ। अच्छा।
तो मुझे लग, मुझे याद भी नहीं आ रहा कि हमने कब से वो हमारे भीतर चला गया। तो कदम जो ही बाहर पड़ता है नारायण नारायण मुँह से निकलता है।
हम्म।
और अब तो इतना सिस्टम के भीतर आ गया संस्कार में कि कोई भी अच्छी बात हुई तो भी निकलता है मुख से, और यदि मन के विपरीत भी कुछ हुआ तो भी मुख से निकलता है।
हम्म। ओके।
इतना इतना चला गया भीतर।
जी।
हाँ,
जी। अ, मुझे आपके बचपन के बारे में जानना है। आपने कहा कि आपके पिताजी ने आपसे कहा था नारायण नारायण कहने के लिए, तो बचपन कैसा था, पिताजी के साथ में जो टाइम आपने स्पेंड किया वो कैसा था, और उस वक्त क्या सीखने मिला आपको?
यदि मैं कहूँ कि मेरा बचपन बहुत अच्छा था तो ऐसा नहीं कह सकती, क्योंकि मेरी माँ नहीं थी। हम चार भाई बहन और पिताजी एक कंपनी में, मील में, मील चलती थी ना उन दिनों, तो
हम्म। हाँ।
साधारण से क्लर्क की नौकरी करते थे। तो बेहद हम कहेंगे कि आप ये कह सकते हैं कि middle class, lower middle class जीवन जिया हुआ है। उतनी सी इनकम के भीतर हम चार भाई बहनों को पालना उस व्यवस्था में दादी ने पाला पोसा।
जी।
भौतिक व्यवस्थाएं नहीं थी ये कह सकते हैं, है ना। इतना भर उनको मिलता था कि हम लोग को अभी आप इस पे से समझ पाएंगे कैसे बचपन बीता है कि दीपावली पर जब उनको बोनस मिलता था तब हमको कपड़े मिलते थे चार भाई बहनों को, वो भी दीपावली पर एक एक जोड़ी फिक्स था, एक जो एक ड्रेस और एक जोड़ी बाटा की चप्पल जो स्लीपर आती थी उन दोनों, शायद आप लोग को तो उतना भी नहीं पता होगा, आप बहुत छोटे उम्र में, तो उसकी कॉस्ट हुआ करती थी आठ रुपया, और वो आठ रुपया भी उन दिनों एक बड़ी रकम हमारे लिए एटलीस्ट।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
और जो कपड़े खरीदे जाते थे, हमारी जो हाइट होती थी उन दिनों, उससे भी पाँच सात इंच लंबा फ्रॉक, और दादी घर में लेकर आती थी खरीद के कि पूरा साल चलाना है ना उसको, आते से इसको फोल्ड किया जाता था, टाका मारा जाता था कि पहनना है अभी इसको।
अच्छा। हम्म। हम्म।
फिर जो जो हमारी हाइट बढ़ती थी वो फ्रॉक खुलता जाता था। तो पूरे साल उस अवस्था में जीवन बहुत सीधा और सरल था।
हम्म।
घर का वातावरण एकदम आध्यात्मिक, क्योंकि पिताजी निरंतर निरंतर निरंतर, उनके मुख को मैंने कभी देखा नहीं कि मुंह बंद है, लगातार ram ram राम, उनके होठ जो मुझे आते हैं याद, हिलते ही रहते थे।
हम्म। अच्छा।
और उन्होंने संस्कार हम लोग को बहुत तगड़े दिए।
हम्म।
अभी हमारे घर का वातावरण कैसा था कि मुझे पढ़ने का बहुत शौक था। न्यूज़पेपर का टुकड़ा भी मिलता है ना, उसको पढ़ना है बैठ के, ऐसे इतना इतना रीडिंग का शौक।
हम्म। जी।
तो मैं कभी किसी से बुक मांग लाती, कभी, क्योंकि खुद की फाइनेंशियल पोजीशन ऐसा नहीं था कि हम घर खरीद के पढ़ें। नॉवेल, फिल्मी मैगजीन से उनको बहुत ज़्यादा चिढ़ थी। यदि देख लिया हम पढ़ रहे हैं तो उठाया, फाड़ते थे, डस्टबिन में डाल के आते थे।
अच्छा।
ओनली गीता प्रेस गोरखपुर की जो अध्यात्म की पुस्तकें आती, शायद आपको इतना आइडिया नहीं होगा उसको, पर मारवाड़ी समाज से चिर परिचित हैं।
हम्म। जी।
उनके पुस्तकें, उनका साहित्य हमारे घर में पूरा सामने सजा होता था। शोकेस नहीं होता था, एक टेबल पे लगा रखा था।
हम्म।
तुमको पढ़ना है इसको पढ़ो, बारंबार पढ़ो। हम कितनी बार पढ़ेंगे, पूछते थे कितनी बार पढ़ेंगे, और दूसरा चाहिए पढ़ने के लिए, इसको पढ़ो। और उन दिनों आ, पढ़ने का शौक सिर्फ लिमिटेड बुक्स पढ़ने के लिए, और कुछ व्यवस्थाएं थी नहीं। तो उन बुक्स में से यदि आप मुझे पूछोगे कि इस पेज पर कौन सी पेज पर कौन सी लाइन लिखी है, मैं आपको आंख बंद करके बोल सकती थी।
हम्म।
इतना हम उसको पढ़ लेते थे।
अच्छा।
हाँ, और उस टाइम हमको कई बार पिताजी पर गुस्सा भी आता था कि खुद खरीद कर ला के देते नहीं हैं, हम लोग मांग मांग कर लाते हैं, फिर भी आप पढ़ने देते नहीं हूँ। पर अब एहसास होता है कि बेसिक उन्होंने जो पक्का कर दिया था, आज वही चीज़ें मंच पर बोली जा रही है।
जी।
संस्कार बहुत स्ट्रॉन्ग थे उनके।
हम्म।
और बेश फाइनेंशियल पोजीशन ठीक नहीं थी इतनी, माँ नहीं थी, तो समाज का थोड़ा कई बार प्रेशर रहा करता था, है ना। जो आता कुछ दो बातें बोल कर जाता था उनको।
हम्म। जी।
हम लोग छोटे छोटे होते थे और हमारे सामने उनका अनादर हुआ, वो हमको सहन नहीं होता था। तो उनके जाने के बाद हम उनसे बोलते थे कि आप क्यों सुन के लेते हो, आपको भी चार बात बोलनी चाहिए, आप मत सुना करो, वो कोई आपको खाना देता है क्या, ऐसे करके, मतलब छोटे।
हम्म।
उनका ये बोलना था कि बोलने के लिए ताकत नहीं चाहिए, शांत रहने के लिए ताकत चाहिए।
हम्म। बहुत पावरफुल बात है ये।
हाँ हाँ, तो वो बचपन से हमने वो सब कुछ सुना हुआ है और वही हम कहते हैं कि चरित्र निर्माण जो हो जाता है बचपन में देख देख के, सुन सुन के, बोल कर नहीं होता है।
हम्म।
हम जो वातावरण देखते हैं उससे होता है। और सतत भगवान का स्मरण करना, कुछ भी जरा सा समय विपरीत महसूस हुआ, बीच में मिल भी बंद हो गई थी, स्ट्राइक चलती थी, लिमिटेड धन था, उसमें भी कैसे निकालना समय, पर हमें कभी महसूस नहीं हुआ
हम्म।
कि हम लोग इतने, कह सकते हैं आज की भाषा में, काट कसर में रह रहे हैं। उन्होंने कभी महसूस नहीं होने दिया, बांध के रखा हमको सब।
जी। ओके।
तो बचपन फाइनेंशियली भले स्ट्रांग नहीं था, संस्कारों से भरा हुआ था, ये निश्चित था।
हम्म। हम्म।
हम लोग, हमारी बॉन्डिंग बहुत अच्छी थी हम भाई बहनों की, और हर बात वो हमसे शेयर करते थे।
ओके। हम्म।
जो अच्छी बातें होती थी उनका कहीं समाज में अनादर हुआ हमको बाहर से मालूम पड़ता था, कभी उन्होंने हमसे आके कहा नहीं, पर कहीं कुछ अच्छा हुआ उसकी चर्चा वो हमारे साथ ज़रूर करते थे।
अच्छा। हम्म। हम्म। ओके।
तो उनसे सुन सुन के, उनकी लाइफस्टाइल देख देख के वो चीज़ें हमारे भीतर आती चली गई।
जी। जी। तो आपने जीवन में अब तक बहुत सारी चीज़ें देखी है, अ, एक कोई लाइफ लेसन ऐसा जो आप हमारे ऑडियंस के साथ में भी शेयर करना चाहोगे कि जीवन से क्या सीख सकते हैं हम खुद के?
हम्म। ये कहूँगी कि जीवन हमें कदम कदम पर सिखाता है, यदि आप सीखना चाहते तो।
हम्म।
कोई भी घटना हमारे जीवन में घटती घटित होती है, जब अच्छी घटना घटित होती है वी आर वेरी हैप्पी, है ना, खुश रहते हैं, दूसरों से शेयर भी करते हैं, चर्चा करते हैं, और बहुत समय तक वो हमारे दिमाग में रहता भी है।
हम्म।
लेकिन यदि कुछ मन के विपरीत घटित हुआ, हम आहत हुए, उन चीज़ों को लेना, फिर मन में बसाए रखना, उसमें से कैसे बाहर निकलना है, ये ज़रूर हमने अपने जीवन में सीखा।
जी।
क्योंकि ये आपकी भाषा में यदि हम कहें तो हमारा जीवन जो भी आपको दिख रहा है आसान सा, जगमगाहट दिख रही है, वैसा नहीं था। शुरू से जीवन में आप कह सकते हैं स्ट्रगल रहा है, पर हमको वो स्ट्रगल है ऐसा महसूस नहीं हुआ, क्योंकि मन में किंतु परंतु नहीं था।
हम्म। हम्म। जी।
तो जीवन आसानी से निकलता चला गया और हर वक्त हम जीवन से कुछ न कुछ सीखते चले गए।
हम्म।
और अभी भी ऐसा, अगर कभी ऐसा होता है कि मन के अनुकूल नहीं होता है, तो हम उसमें देखते हैं कि ये परिस्थिति मुझे क्या संदेश देने के लिए आई है, बजाय आहत होने के। आत्मचिंतन करते हैं, यदि जीवन में घटित हुआ तो क्यों हुआ। और दूसरा, हम लोग शब्दों पर बहुत फोकस करते हैं।
हम्म।
जैसे कई लोग विचारों पर करते हैं कि अपने विचार आपको पॉजिटिव रखने चाहिए, निगेटिव मत सोचो, गलत मत सोचो, अच्छा सोचो, अच्छा सोचो। हम लोग जिस पर प्रवचन देते हैं narayan reiki, जिस पर बेस्ड नारायण शास्त्र पर, नारायण शास्त्र शब्दों पर बहुत फोकस देता है। अब विचार देखो मेरे भीतर क्या चल रहे हैं, आप नहीं पकड़ पाओगे, मैं क्या सोच रही हूँ आप कैच नहीं कर पाओगे, है ना।
हम्म।
लेकिन मैं क्या बोल रही हूँ, कौन से शब्दों का उच्चारण कर रही हूँ, वो आप पकड़ सकते हैं।
हम्म। जी।
उससे आप आहत भी हो सकते हैं, आप खुश भी हो सकते हैं। हम लोग ताकत के शब्दों, शब्दों की ताकत को ज़्यादा प्राथमिकता देते हैं।
हम्म।
तो अगर ऐसा कुछ घटित हुआ कि मुझे मेरे मन के प्रतिकूल हुआ, तो सबसे पहले मैं आत्मचिंतन ये करती हूँ कि मेरी वाणी से ऐसा कोई शब्द निकला है क्या जिसकी वजह से इन परिस्थितियों का निर्माण हुआ, या मेरे से ऐसा कोई कर्म हुआ है जिसकी वजह से ये सामने आया है।
हम्म।
मैंने कुछ किया है उसके, क्योंकि क्रिया करते हैं तो प्रतिक्रिया आना निश्चित है, है ना, उसी उसी अनुसार।
जी। ओके। आपने कहा शब्दों में बहुत अ, शक्ति होती है, ताकत होती है।
ताकत है, ताकत है, हाँ।
ये किस तरह से, इसे मैं चाहूँगा थोड़ा आप और एक्सप्लेन करिए कि क्योंकि बहुत से बार ऐसे होता है ना, हम इंसान हैं, इंसान की लाइफ में कितनी सारी चीज़ें हो रही है, कोई टेंशन में है, कोई गुस्से में है, और कभी कभार हम बिना सोचे समझे कुछ कह देते हैं।
हम्म।
क्या उन शब्दों में भी उतनी ही शक्ति होती है जितना हम जो सोच समझ के कहते हैं उसमें?
आपके मुख से निकला शब्द है ना, हाँ, आपने प्रेम से बोला, गुस्से से बोला, मजाक में बोला, सीरियसली बोला, रैंडमली बोल दिया, किसी भी अवस्था में बोला, वो ब्रह्मांड में गया, वो फलित होगा, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम लोग मजाक में देखो, अक्सर जब आप मजाक करते हो ना, उस वक्त आपके मुख से गलत शब्द बहुत, जो बहुत बोलता है, जो बहुत मजाक करता है, किसी का स्वभाव है, उसका आप देखिए उसके मुंह से अक्सर गलत शब्द निकलने की संभावना रहती ही रहती है।
हम्म। जी।
अब वो ब्रह्मांड में चले गए, राइट है ना।
हम्म।
हर हर शब्द फलित होता है, but it may take little time also. जैसे उसने डाला, मुँह से निकला, बीज गया, है ना।
हम्म।
अब पर जब आप खाद पानी डालेंगे पुनः पुनः और यदि दूसरे नकारात्मक शब्दों का उच्चारण करते हैं तो आप उस पर खाद पानी डालते हैं, राइट, फिर वो फलित होकर आपके सामने आ जाता है।
राइट। हम्म। ओके। तो हर शब्द में एक एनर्जी है।
हर हर शब्द में एनर्जी है। हम तो कहते हैं कि हर एक शब्द मंत्र है, मंत्र है, यदि सुनने वाले को अच्छा महसूस करवाता है तो किसी को फ़ायदा देता है तो वही शब्द।
हम्म। हम्म।
ज़रूरी नहीं है कि राम राम या गायत्री मंत्र हमने उच्चारण किया तो वही मंत्र है ना, वो मंत्र हैं, पर आपके कहे शब्द भी मंत्र बन जाते हैं यदि किसी को राहत दिलवाते हैं तो।
हम्म। हम्म। जी। पर फिर इंसान अपने गुस्से पे, अपने जेलेसी पे, इन सब चीज़ों पे काबू कैसे करे? क्योंकि उस मोमेंट में ही हम ऐसे कुछ चीज़ें कह जाते हैं जिसके बारे में हम खुद भी रिग्रेट करते हैं बाद में, पर उस पर कंट्रोल कैसे करें फिर?
देखिए, पहली बात तो ये कि यदि आपको ये पता चल जाए कि जो मैं मुख से बोल रहा हूँ, ईर्ष्यावश बोल रहा हूँ, क्रोध में बोल रहा हूँ, मजाक में बोल रहा हूँ, ये चीज़ें मेरे पास ही वापस आने वाली हैं।
हम्म। हम्म।
आप उनको नहीं दे रहे हो, आप अपने खाते में डिपॉजिट कर रहे हो। जब आपके पास, जब आप इतना अवेयर हो जाएंगे तो आपके मुख से उतने शब्द जो नहीं उच्चारित करने हैं वो शब्द उच्चारित नहीं होंगे, फर्स्ट थिंग, है ना।
हम्म। हम्म।
और दूसरा अवेयरनेस का ये, कि अभी जब आप मेरे वीडियोस वगैरह देखेंगे तो आप समझ जाएंगे हम शब्दों पर कितना फोकस करते हैं।
जी।
अभी अपनी बातचीत चलेगी तब आप समझ जाएंगे और डेफिनेटली है कि आप भी अवेयर हो जाएंगे शब्दों के प्रति, है ना। फिर भी निकल जाएगा क्योंकि अभी सिस्टम में गया नहीं है, राइट है ना, निकल गया।
हम्म।
और आप चेक कीजिएगा, बोलने के बाद, नेगेटिव बोलने के बाद हम अक्सर पछताते हैं।
हम्म। हम्म।
दो महीने बाद, तीन महीने बाद हमको लगता है हमें ऐसा नहीं बोलना चाहिए था, पर उस वक्त मेरे मुंह से निकल गया, राइट है ना।
जी। राइट।
सर्टन चीज़ें हमको पता होती है कि इस इस चीज़ों पर मैं रिएक्ट कर देता हूँ, चाहे आप वर्क प्लेस पे हो, चाहे आप घर में हो, सर्टन सिचुएशंस आपको पता है आपके रिएक्शन का कारण बनते हैं, तो उसमें बेस्ट आपको उससे बाहर निकलना है।
हम्म। हम्म।
रिएक्ट आप हमेशा करते हैं और हमेशा रिग्रेट, उसके बाद पछताते हैं कि मुझे नहीं बोलना चाहिए था, है ना। ऐसे एक बार नहीं होता है, वापस वापस साइकिल चलता है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो रात को सोने के पहले, है ना, उस सिचुएशन को आपको विजुअलाइज करना है
हम्म।
कि सामने वाले, सपोज आपको आपकी टेबल सिस्टमेटिक चाहिए है ऑफिस की, सब आप इंटरव्यू लेते हैं, podcast करते हैं, उसमें सब चीज़ें आपको व्यवस्थित चाहिए, है ना।
हम्म।
और आपने आपके साथ जो काम कर रहे हैं उसको बता भी दिया ये सामान यहाँ रखना है, यहाँ रखना है, उसके बावजूद भी वो आगे पीछे वो सामान रखा जाता है और आप फिर अशांत हो जाते हैं कि मैंने इतनी बार बोला, इसके बाद भी तुमको समझ में नहीं आया है।
हम्म।
तो आपको आंखें बंद करके रात को सोने के पहले उस सिचुएशन को देखना है कि ये सामान यहाँ से यहाँ रख दिया गया और मेरा बोलना हो गया, बाद मुझे नहीं बोलना चाहिए इतना।
हम्म।
तो नेक्स्ट टाइम से आपको अपने ब्रेन को इंस्ट्रक्शन देना है कि यदि सिचुएशन आई फिर भी मैं शांत रहूँगा।
हम्म। हम्म।
आपने पाँच सात बार बोला, आपने सिचुएशन देखी और अपने आप को इंस्ट्रक्शन दिया कि दोबारा भी ये सीन मुझे दिखाई दिया, मैं शांत रहूँगा, I will response not react, है ना।
हम्म।
ये जब आपने इंस्ट्रक्शन दे दिया, नेक्स्ट टाइम वापस वो पोजीशन आई, आपका मुंह बोलते बोलते आप रुक जाओगे, जैसे यहाँ तक भी आएगा आपके, पर मुंह से बाहर नहीं निकलेगा।
हम्म। ओके। हम्म। हम्म।
आप मुझे सपने में भी बोलेंगे ना कि कोई गलत शब्द उच्चारित कर दो, सपने में भी देखो अवेयरनेस नहीं होती है, हमारे मुख से नहीं निकलेगा।
जी। ओके, क्योंकि ये इतने बार आपने वो विजुअलाइज कर लिया है।
हाँ, विजुअलाइज का नहीं बोलूँगी, मुझे ताकत समझ में आ गई शब्दों की, महत्व, ताकत, आप सामर्थ्य बोल दीजिए, शक्ति बोल दीजिए।
ओके। हम्म। जी। जी।
और कई बार हमको ऑडियंस को बताने के लिए कुछ शब्दों का इस्तेमाल करना पड़ता है क्योंकि वो समझ आम जनता नहीं समझ पाती है।
हम्म।
तो हम लोग उसके आगे पीछे कई बार नारायण नारायण शब्द बोल, नारायण नारायण उच्चारण करते हैं कि यदि वो शब्द हमसे मुंह से निकला, समझाने के लिए निकला है, पर वो फलित ना हो तो भगवान का स्मरण कर लिया तो वो नलीफाई कर दिया उसको, ऐसा।
हम्म। हम्म। ओके।
हाँ
जी। अ, दीदी, आप नारायण नारायण से हमने इस podcast की भी शुरुआत की और मैं पिछले एक हफ्ते से आपके कई सारे वीडियोस देख रहा हूँ। मैं सुबह उठ के भी मैंने कई सारे वीडियोस देखे, तो आप राम राम वन, राम राम टू वो काउंटिंग करते हैं। नारायण नारायण वन, नारायण नारायण टू क्यों नहीं?
देखो, राम राम शुरू से हमने जपा हुआ है, बराबर है ना, वो सिस्टम में गया हुआ है।
हम्म। हम्म।
राम राम जप में हमने कहा ना बचपन से राम राम जपा हुआ है। और नारायण नारायण सिर्फ उस वक्त मुंह से निकलता था जब हम घर से बाहर जाते थे।
अच्छा।
और ऐसे रहता था कि हमने हमारी सुरक्षा हो जाएगी, घर से बाहर जा रहे हैं रक्षा करने के, हमारी ईश्वर रक्षा करे, इसलिए नारायण नारायण बोलना है।
हम्म। हम्म।
तो वो सिस्टम में वैसा सेट हो गया और राम राम जप वैसे सेट हो गया।
ओके। हम्म। ओके।
और one and the same, one and the same, but ये सिस्टम इस तरह से सेट हो गया।
hmm. जी, तो राम जी और नारायण जी एक ही है।
One and the same, power is one the same. हाँ, आप कृष्ण बोलो, आप माता रानी बोलो, हाँ,
ओके। अब जी, जी। हम्म, तो भगवान तो एक ही है।
भगवान एक है, पावर एक है।
हम्म, ओके। और राम राम वन, राम राम टू, राम राम थ्री, ये नंबर्स में क्यों इस तरह से?
हाँ, ये कई लोग हमसे प्रश्न करते हैं कि नंबर वाइज क्यों, बिना उसको क्यों काउंट करना है।
हम्म। क्योंकि मे, मेरा ये क्वेश्चन पूछने का मतलब उद्देश्य ये है कि इससे मुझे ये जानना है, राम राम आप एक बार बोलो, सौ बार बोलो, हज़ार बार बोलो, शायद जितने बार बोलो उतने बार कम ही है, तो काउंटिंग क्यों?
अभी यदि मैं आपसे कहूँगी थोड़ी देर जाप कर लो, हम लोग क्या समूह में प्रार्थना करते हैं, है ना, पाँच सौ लोग, हज़ार लोग।
हम्म। जी।
यदि हम राम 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 चलते जाएंगे तो पता नहीं रहेगा हमें रुकना कहाँ है।
हम्म। हम्म।
आप समझ रहे हैं?
जी।
अब जब हम लोग काउंटिंग कर रहे हैं समूह में, हज़ार, दो हज़ार, पाँच सौ जितने लोग होते हैं, तो राम राम इक्कीस पे रुक जाना है, एक माला करनी है, राम राम इक्कीस करना है, तो एक लय में चलेगा, राम राम एक, राम राम दो, राम राम तीन, और इक्कीस पर आकर रुक जाएगा।
हम्म। हम्म। जी।
और विदाउट काउंटिंग यदि करते हैं तो समझ नहीं पाते कहाँ पे रुकना है।
ओके।
और ख़ुद भी जब जप कर रहे हैं, अकेले में भी जप कर रहे हैं ना, तो अगर समझो बीच में फ़ोन आता है, डोर बेल बजती है, कहाँ तक क्या नहीं समझ में आता है।
हम्म।
काउंटिंग रहती है ना, तो काउंटिंग पूरी करके ही फ़ोन कॉल अटेंड करते हैं या दरवाज़ा खोलते हैं, रुकते नहीं, वो इक्कीस तक पूरा होने देते हैं।
हम्म। ओके जी। तो 21 का ओके, तो 21 का महत्व ये है, सुविधा।
सुविधाजनक है, सुविधाजनक है ये। हाँ, एक इक्कीस भी बोलते, राम राम छप्पन भी करते हैं, एक सौ आठ भी करते हैं।
हम्म।
आजकल छोटी माला कर ली, इक्कीस पर ही कर देते हैं, इसलिए कि कंफर्टेबल है, बहुत थर्टी सेकेंड में पूरी हो जाती है, पहली बात।
हम्म। ओके। जी।
और हमारे मारवाड़ी में कहावत है कि हर कार्य इक्कीस होना चाहिए, उन्नीस नहीं होना चाहिए।
जी।
तो उस 21 को फोकस करते हैं बेस्ट होने के लिए।
हम्म, ठीक है।
हम्म।
अ, दीदी मैं भी मारवाड़ी हूँ, तो मुझे घर से काफ़ी सारे क्वेश्चंस मिले आपके लिए। तो ये एक क्वेश्चन ऐसा ही कुछ है, अ, मुझे बहुत सारे लोगों ने पू-, बोला ये पूछने के लिए, दीदी बहुत ज़्यादा हम्बल है, बहुत पेशेंस भी है, अ, डेली माला जपना, फिर उसके बाद में लोगों की परेशानियाँ जानना, उन्हें उसका समाधान भी देना, बहुत ज़्यादा काम भी करती है। बट आप जब अभी भी जब हम बात कर रहे हैं तो आई कैन फील कि आपके अंदर कितना पेशेंस है, आपकी एनर्जी बहुत काम है, बहुत काइंड एनर्जी है आपकी। तो ये कैसे आपने डेवलप की और लोग इसे किस तरह से डेवलप कर सकते हैं?
देखो, पेशेंस की बात आप कर रहे हैं, जितना पेशेंस सबको दिखाई देता है ना, उससे थोड़ा कम है, है ना।
<laughs>
घर में उतना नहीं रहता, थोड़ा सा हो जाता है। और दूसरा, मैंने एक चीज़ सीखी, एक तो देखो बचपन में जिस वातावरण में हम लोग पले बढ़े, है ना, हमारे पास दूसरा ऑप्शन नहीं था।
हम्म।
जिद नहीं कर सकते थे, किससे करेंगे, किस बेस पे करेंगे, है ना।
जी। हम्म।
हम कहेंगे हम दब के चले, सीधी सरल भाषा यदि कहें, है ना।
हम्म।
और जोर से बोलना मेरे भाइयों को नहीं पसंद था। मेरे पिताजी बहुत सीधे सरल, मेरे भाई थोड़े स्ट्रिक्ट थे। तेज बोलना, बाहर खड़े रहना, लड़कों से बातें करना, ये सब उनको पसंद नहीं था।
हम्म।
और बड़े भाई के, बड़ा भाई तो ठीक, छोटे भाई की भी आंखों से हम लोग डरते थे।
हम्म।
छोटा होने, पाँच साल छोटा है मुझसे, और बड़ा भाई भी। बड़े भाई से तो वैसे रिस्पेक्ट के आधार पे आप बोल सकते हैं, आज भी हमारी हिम्मत नहीं है कि हम बड़े भाई के आगे जोर से बोल सकें, वो आज भी नहीं है।
जी। हम्म।
तो शुरू से उस माहौल में पले बढ़े तो वो स्वभाव में चीज़ें आती चली गई, पहली बात।
हम्म।
दूसरा, जैसे माँ नहीं थी, मेरी चाची का हम बोलेंगे कि हमारे जीवन पर बहुत इम्पैक्ट है। दादी ने पाला पोसा, पर सपोर्टर्स हमारी चाची थी।
हम्म।
तो वो हमेशा हमें ये बोल, हम कहें, बोलती रहती थी कि देखो ससुराल गए हैं, जब भी ससुराल में आए तो जोर से मत बोलना, कल को ऐसा नहीं लगे कि माँ नहीं थी तो किसी ने संस्कार नहीं दिए।
जी।
चाची के संस्कार इतने स्ट्रांग होने चाहिए कि उनको लगे कि दादी और चाची ने अच्छे संस्कार दिए हैं।
हम्म।
वो बारंबार बारंबार प्रेम से समझाना, कभी जो ऊंची आवाज़ में नहीं कि बेटा अपने को शांत रहना है, यहाँ पर तुम्हारा कोई इतना सब ससुराल में शांत रह के चलोगी, व्यवहार अच्छा रहेगा तो लोग एक्सेप्ट करेंगे।
हम्म।
पीहर में तुम्हारा इतना कोई स्ट्रांग नहीं है कि उस बल पे तुम अपनी आवाज़ तेज कर सको।
जी।
इस तरह से उनकी जो फीडिंग जो हमको इर्द गिर्द से मिली, जो फ्रेंड सर्कल जो हमारा था, वो बहुत अच्छा था। ये कृपा ही कहेंगे हम नारायण की कि शुरू से हमें सराउंडिंग बहुत अच्छी मिली, तो वो चीज़ें, अच्छी चीज़ें भीतर आती चली गई।
हम्म।
अभी आप देखिए ना, लोग मुझसे पूछते हैं कि इतनी बड़ी टीम आप कैसे तैयार कर करके रखे हो, कैसे।
लोगों को डील करते हो, कैसे, मैंने कहा वो लोग मुझे डील करते हैं, <laughs> उन लोग संभालते हैं, मुझे कुछ नहीं संभालना पड़ता।
हम्म।
रियली पूछिए, आप किसी से ही पूछेंगे तो अपने आप जैसे आप पूछोगे क्या विज़न था कि आपका इतनी ऊंचाई पर जाना है आज, कोई विज़न नहीं था।
हम्म। हम्म।
अपने आप चीज़ें जीवन में होती चली गई। खाली मैं इतना ज़रूर बोलूँगी कि मैंने समय का हमेशा सदुपयोग किया।
जी।
जैसे शब्दों का बहुत सोच समझ कर उच्चारण किया, बहुत अधिक बोलना, फ़ोन पर टाइम पास करना, टीवी देखना, गपशप करना दूसरों से, ये कभी भी मेरे इसमें, आज तो खैर सत्संग से पूरी तरह से हम खाना पीना सोना सब कुछ सत्संग हो गया, वो बात अलग है, लेकिन उन दिनों की बात जब सत्संग से इतना इन्वॉल्व नहीं था, तभी भी वो स्वभाव नहीं था
हम्म। जी। हम्म।
कि जाकर गॉसिप कर रहे हैं, टीवी देख रहे हैं, वो चीज़ें तो उस हिसाब से अच्छा ही रही। और अब चीज़ें समझ, जब ग्रंथों का अध्ययन कर रहे हैं तो अब समझ में आ रहा है कि आप सामने वाले को पोलाइटनेस से जीत सकते हो, क्रोध से नहीं जीत सकते हो, पहली चीज़।
हम्म। जी।
और आप जितने बड़े लोगों को देखेंगे आपको सब हम्बल मिलेंगे। गांधी जी ले लीजिए, जो सब सारे सारे है ना।
हम्म।
और नारायण शास्त्र तो कहता है कि जब आप विनम्र होते हैं, आप समृद्धि को अपने जीवन में आकर्षित करते हैं। समृद्धि यानी ओनली धन नहीं, चार चीज़ें काउंट होती है उसमें, आपका तन, आपका मन, आपका धन, आपके संबंध।
हम्म।
आप देखिए ना, पोलाइट जब आप होते हैं, आपका तन स्वस्थ, क्योंकि एनर्जी आपकी आपके पास है, चिल्लाएंगे तो कहाँ गई, है ना।
जी। <laughs>
आपका मन शांत, धन की बरकत, आपके रिलेशनशिप संबंध सही है।
हम्म। जी।
ये बहुत कुछ चीज़ें देती है पोलाइटनेस। आप चार बात सुनाकर नहीं ले सकते हो। आप जितने ही पोलाइट होंगे, हम्बल होंगे, आप आकर्षित करते जाते हैं चीज़ों को।
हम्म।
जो भी चीज़ें आप, यदि मेरे जीवन में आपने जैसे बोला कि मैंने वीडियोस देखे उसका, तो ये मेरी लाइफस्टाइल है। ऐसा नहीं कि फॉर द टाइमिंग ये मुखौटा ओढ़ रखा है।
हम्म।
दिस इज़ माई लाइफस्टाइल, ये मेरे दिनचर्या में शामिल है।
राइट। हम्म। ओके। अ, अभी आपकी दिनचर्या एग्जैक्टली क्या कैसी दिखती है? मतलब सुबह से लेके रात तक क्या-क्या आप करते हो?
देखो, अभी पिछले तीन सालों से तो अगर देखें तो हमारी ब्रह्म मुहूर्त की साधना चल रही है।
हम्म।
सुबह साढ़े चार से सवा पाँच की प्रार्थनाएं होती हैं और हम लोग चार बजकर बीस मिनट या पंद्रह मिनट पर जुड़ जा, बीस मिनट तक तो जुड़ जाते हैं हम लोग।
जी। हम्म।
वो साढ़े चार से ऑफिशियल प्रार्थनाएं शुरू होती है, तो उसके लिए जल्दी उठना ज़रूरी है। तीन बजे उठते हैं तो वो एक आदत सी पड़ चुकी है। कई बार ट्रैवल करके रात को एक बजे घर पहुंचते हैं, तो जो साथ वाली टीम होती है तो उनका कहना होता है कि कल हम लोग रिकॉर्डिंग लगा देंगे, आप नींद पूरी कर लीजिएगा, उठिएगा मत, है ना, सत्संग में।
हम्म। जी।
मैंने कहा अगर मैं सोना भी चाहूँगी कि मैं सो जाती हूँ, नहीं उठती, रिकॉर्डिंग लगा दी जाएगी, पर वो क्लॉक जो बॉडी का साइकिल है वो नींद खुलेगी और मुझे यदि मैं उस प्रार्थना में ना बैठूँ, देखो ट्रैवल कर रही हूँ, ट्रेन में हूँ तो विशेषकर, तब तो देखो व्यवस्था नहीं है तो छूटना स्वाभाविक है, पर मैं जानबूझ के रेस्ट करने के लिए छोड़ दूँ ये मुझसे होगा नहीं।
हम्म। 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 हम्म।
नींद खुलेगी और वो सत्संग करना है। सत्संग के बाद मेरी एक्सरसाइज वगैरह चलती है, फिर घर का काम भी पूरा देखती हूँ। ऐसा सत्संग में पूरा ऐसा नहीं है, घर का काम भी पूरा देखती हूँ।
जी।
और देखो काउंसलिंग चलती है, अध्ययन रहता है, नाम स्मरण जप वगैरह रहता है। मैं आपसे कहती हूँ ना, मैंने कहा, मैं, मैं अगर समय कभी मुझे मिलेगा, समय टाइम यदि व्यक्ति के रूप में यदि मुझे मिलेगा तो मैं उससे कह सकती हूँ दावे के साथ कि मैंने तुम्हारा सदुपयोग किया है ऑलवेज, है ना।
हम्म। हम्म।
तो मेरा सारे काम लिखे भी होते, मुझे लिखने की बहुत आदत है।
हम्म।
मेरे बेड पे बोर्ड मिलेगा आपको, मेरे सामने दीवार पर बोर्ड मिलेगा, छोटी छोटी चीज़ें लिख लिख के।
जी।
तो अगर मुझे पता है कि मेरे पास पाँच मिनट का टाइम है, मैं मोदी जी से बात कर रही हूँ, उस टाइम मुझे क्या करना है, शर्ट पर बटन लगा लेना है, ये काम भी मेरे इंक्लूड रहते हैं कि उस दौरान मुझे ये काम कर लेने हैं।
हम्म। हम्म।
सारे कामों की लिस्ट होती है, इसकी वजह से सारे काम मेरे व्यवस्थित होते चले जाते हैं। और मुझे हैबिट है कि यदि मुझे किसी ने, जैसे आप लोगों ने चार बजे का समय दिया था, यदि आप मुझे पौने चार बजे बोलते हैं अभी पहुंच जाओ तो आई विल रीच.
हम्म। राइट।
बीस मिनट पहले मैं रेडी होके बैठ जाती हूँ, ऐसा नहीं कि अभी पाँच मिनट वेट करो अभी आना है।
जी। तो ये अ, आपने एक चीज़ कही, बहुत प्यारी चीज़ कही आपने कि टाइम का आपने सदुपयोग किया। पर आज हम एक ऐसे ज़माने में रहते हैं जहाँ पे लोगों को लगता है कि टाइम, समय बहुत कम है सबके पास। तो ये इससे कैसे लोग डील कर सकते हैं, अपने समय को बढ़ा कैसे सकते हैं लोग?
देखो समय सबके पास, चाहे वो अंबानी हो, अडानी हो, चाहे साधारण मजदूर हो, चौबीस घंटे हैं, राइट है ना।
हम्म।
और हमें कब लगता है कि समय कम है, है ना, वो तो समय आपको फिर जैसे चौबीस घंटे होते हैं, आपको पचास घंटे भी देंगे तो आपके पास वही व्यवस्था रहेगी।
हम्म। जी।
इसलिए इसलिए कि आप नोटिस कीजिए, समय की शिकायत कौन करता है? जो गैर ज़रूरी काम है ना, वो पहले करता है,
हम्म। हम्म।
उसमें अपनी एनर्जी, अपना समय निकाल लेता है। तो ज़रूरी कामों के लिए आपके पास समय बचता नहीं है।
हम्म।
यदि आप ज़रूरी काम पहले कर लेते हैं तो आपके पास समय ही समय है।
जी।
जो आज इतनी ऊंचाई पर लोग पहुंचे हुए हैं, देखो समय उनके पास भी उतना ही है, बट वो उसका सदुपयोग करते हैं।
हम्म। जी।
आपका मोबाइल कितना समय ले लेता है, है ना।
<laughs> बिल्कुल।
और बड़े लोगों को आप देखिए जो ऊंचाई पर जा रहे हैं, उन लोग मोबाइल रखते ही नहीं हैं।
हम्म।
और ज़रूरी हो उतना ही देखते हैं, टाइम बांध रखा है, चलते फिरते मैसेजेस देखना है।
हम्म।
आप एक मैसेज देखने के लिए फ़ोन उठाते हैं, आप कभी घड़ी पर ध्यान दीजिएगा, आधा पौना घंटा आपका कब निकल गया पता ही नहीं चलेगा आपको। इसलिए फिर आपके पास टाइम बचता नहीं है।
बिल्कुल। हम्म।
हम लोगों ने टाइम बांध रखा है और इतना अंगूठे में ताकत है कि उतना देखा बंद किया।
इस ताकत को लाए कहाँ से, अंगूठे में उस ताकत को?
देखो अब मैं मैंने मेरा जो सिस्टम कर रखा है ना, अलेक्सा से सेटअप कर रखा है, उसको बोलती हूँ पाँच मिनट में अलार्म लगा देना, उसमें अलार्म बज जाता है।
हम्म। हम्म।
और वो अगर उसका अलार्म बजा उसी टाइम मैं रोकती हूँ, फिर उसको बढ़ाती नहीं, चाहे वो कितना इंटरेस्टिंग चल रहा हो टॉपिक।
हम्म। जी।
इमीडिएट इमीडिएट वो सिस्टम। अगर रात को सोती भी हूँ, कई बार देरी से सो, सोते हैं और सुबह उठना, हालांकि तीन बजे नींद खुल जाती है, रोज़ का रूटीन है, फिर भी सेफर साइड उसमें अलार्म सेट करके रखती हूँ, क्योंकि जिम्मेदारी है, आ, सीट पर बैठना है हमको।
हम्म। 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 जी।
तो वो बजते से ही कि पाँच मिनट में उठती हूँ, कभी ऐसा करा नहीं है। वो बजा और उठना है, वो बजा और मोबाइल बंद करना है, वो सेटिंग।
बिल्कुल।
हाँ हाँ, ये देखो माइंड अपना माइंड अपने से गेम खेलता है, मैंने देखा
हम्म।
है ना। अगर आपने उसमें सेट कर दिया कि मैं पाँच मिनट के लिए देख रहा हूँ व्हाट्सएप, अभी हाथ में लिया मैं दस मिनट तक देखूंगा, बहुत देर से देखा नहीं है, काफ़ी मैसेजेस हैं, आपको इंटरेस्ट आता है, आपके हाथ में आया, आपने ऑन किया, आपको इंटरेस्ट आएगा उसके अंदर, राइट।
हम्म। जी।
और कितना टाइम कब जाएगा पता नहीं चलेगा। यदि आपने अलार्म सेट कर दिया है और अलार्म के साथ बंद कर दिया, चार पांच बार किया, इसको पता चल जाता है कि इसके ऊपर लेगा नहीं, नेक्स्ट टाइम आपको वो बजा और आपकी बटन चली जाएगी, बराबर दब जाएगा।
हम्म। बिल्कुल।
और अगर आपने शुरुआत में ही आपने अलार्म लगा दिया, अलेक्सा को बोल दिया इसे दस मिनट के बाद अलार्म बजा आपका, है ना, आपने बंद नहीं किया, दो बार देख लेता हूँ, नेक्स्ट टाइम फिर आपको वही साइकिल चलेगा।
हम्म। हम्म। जी।
और पाँच छः बार आपको ये चल पता चल गया इसमें कि मुझे भी रोक देना है, नेक्स्ट टाइम आपको एफर्ट नहीं डालना पड़ेगा, क्योंकि कंफर्ट अपना माइंड जो है ना कंफर्ट जोन में जीता है, शुरू से इसको आदत है, इसको ट्रेंड करना पड़ता है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। तो अ, मुझे एक और चीज़ जो आपसे जाननी है, जो ये आप सुबह साढ़े चार बजे ब्रह्म मुहूर्त में प्रार्थना करते हैं, अ, ram ram one ram ram two, वो जो जप भी करते हैं, ये सुबह साढ़े चार बजे ही क्यों?
ये ना शास्त्रों के अनुसार इसे ब्रह्म मुहूर्त की बेला कहा गया, अति उत्तम समय है वो, अति उत्तम समय है।
हम्म। हम्म।
पहली बात वो वो साधु संतों के जगने का समय है।
हम्म।
उस वक्त देखिए जो अच्छी एनर्जी रहती है ना, जो सात्विक लोग हैं, अच्छे लोग हैं, वही लोग उस वक्त उठते हैं।
हम्म। जी।
विद्यार्थी जो पढ़ाई करते हैं वो लोग उठते हैं, साधु संत जो पूजा पाठ करते हैं वे लोग उठते हैं।
हम्म।
तो वो एनर्जी उस वक्त ब्रह्मांड में विद्यमान रहती है।
हम्म।
और फिर उस वक्त जब हम लोग जप करते हैं तो उस एनर्जी के साथ जुड़ जाते हैं। पहली बात वो, विशेष बात वो।
हम्म।
दूसरा ये है कि आप पूरे दिन में कभी भी यदि हम साधना रखते हैं, है ना, तो दो तीन बार हमने ये तो मॉर्निंग का तो हमारा समय इंटैक्ट ही है, दोपहर को हम लोग एक साधना और लिया करते थे। उस वक्त कई बार हमारे पास समाचार आता था, ग्यारह से साढ़े ग्यारह लेते थे कि आप शाम दोपहर के टाइम लीजिए, ये हमारा लंच टाइम है, दोपहर को लो तो ये सोने का टाइम, कुछ ना कुछ एक्सक्यूज़ लोगों के आते थे। ये जो प्रार्थना है इसमें किसी के एक्सक्यूज़ नहीं आते हैं, सब महिलाएं जुड़ सकती हैं।
हम्म।
और बेसिकली अमृत बेला है वो भगवान का स्मरण करने के लिए।
हम्म। जी। तो मैंने ना बहुत सारे लोगों को देखा और मैं अभी मुझे पता है कि ये पूछने के बाद में मुझे थोड़ी घर पे डांट पड़ेगी क्योंकि मेरे फैमिली में भी मैंने देखा है बहुत सारे लोग सुबह साढ़े चार बजे उठते हैं, प्रार्थना करते हैं, फिर वापस सो जाते हैं।
हाँ, ये हम लोग ऑफिशियल अनाउंस भी करते हैं।
ये सही है?
लोग पूछते हैं हमसे कि प्रार्थना के बाद हम लोग सो सकते हैं क्या?
ओके। हाँ।
हम तो कहते हैं आप सोए सोए भी प्रार्थना कर सकते हो, रजाई में लेटे रहो, आराम से मोबाइल रखो, प्रार्थना करो, वो भी अलाउ है।
अच्छा। <laughs> ओके।
बिल्कुल बिल्कुल ज़रूरी नहीं कि एक बार आपने प्रार्थना कर ली उसके बाद उठकर आपको काम के लगना है ना।
हम्म। हम्म।
एकदम कंफर्टेबल कर रखा है आपको। स्नान कर किया कि नहीं किया, आप जिस अवस्था में हैं उस अवस्था में बैठे हैं, भगवान का स्मरण जरूरी है बस।
हम्म। जी।
बिल्कुल ना, मुझे तो लगता है फिफ्टी परसेंट लोग सो भी जाते हैं वापस, इट्स ओके, बैठो बस प्रार्थना करो, भगवान का स्मरण करो, दैट इज़ प्रायोरिटी.
<laughs> ओके। हम्म, प्रार्थना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है।
उसके बाद आप सोते हैं, आराम करते हैं, वो सारी छूट है आपको, सारी छूट है।
हम्म। हम्म।
हाँ।
ओके। दीदी, अ, किसी ने मुझे एक प्रश्न पूछने कहा था आपसे। उनका प्रश्न ये था कि, अ, वो बहुत टाइम से आपको फॉलो कर रहे हैं, रोज़ सुबह वो साढ़े चार बजे उठते भी थे, बट अभी पिछले तीन चार महीने से हर दिन कुछ ना कुछ ऐसा हो रहा है कि वो उठ ही नहीं पा रहे साढ़े चार बजे और वो प्रार्थना ज्वाइन नहीं कर पा रहे। उनके लिए कोई मैसेज है कि वो किस तरह से फिर से उस रूटीन को फॉलो कर सके?
देखो, सुबह साढ़े चार की प्रार्थना में उठने के लिए सबसे पहले तो आपको रात को सोना समय पर पड़ेगा, है ना।
हम्म।
अब इन लोग रात को टीवी लेट तक देखते हैं, मोबाइल लेके बैठे रहते हैं, लेट सोएंगे तो का उठेंगे कहाँ से, है ना।
जी।
तो उनको ये बोले कि सोने का सिस्टम सही कर ले, दूसरा अलार्म लगा ले, है ना।
हम्म। हम्म।
देखो, कोई भी नई चीज़, एक, एक बात आपको ध्यान में रखना है कि कोई अच्छी आदत जो हमारी रहती है, जैसे उस महिला ने आपसे कहा कि पहले मैं रेगुलर थी, अब मेरा छूट गया, है ना।
हम्म।
अच्छी आदतों को पकड़ के रखना बहुत ज़रूरी है, है ना।
हम्म।
यदि आप एक्सरसाइज भी रेगुलर करते हैं और कहीं दो चार दिन आप बाहर चले गए, आपकी छूट गई, वापस रेपो में आने समय लगता है आपको।
हम्म। जी।
आप, आपने देखा होगा टाइम लग जाता है आपको। इसी तरह इसका भी है, आप स्ट्रिक्ट होकर पकड़ के बैठेंगे तो साधना में बैठ सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो उनसे कहे पहले तो सोने का समय सही करें, रात को जल्दी सोएं, अलार्म लगा के सोएं, एफर्ट डालना पड़ेगा पाँच सात दिन, वापस उनका ज्वाइन हो जाएगा।
बिल्कुल।
हाँ
जी, जी। अ, दीदी एक पर्सनल क्वेश्चन मुझे पूछना है आपसे। मुझे क्लियरली वज़न लूज़ करने की बहुत ज़रूरत है इस वक्त, अ, पर मैं एक्सरसाइज नहीं कर पाता, मोटिवेशन नहीं आता, तो मोटिवेशन खुद को किस तरह से दे?
देखो, शुरू में खुद को एफर्ट डालना पड़ेगा।
हम्म।
अभी आपको ये पता है कि मेरा वज़न ज़्यादा है, मुझे मेरा वज़न कम करना है, और कोई दूसरा व्यक्ति मोटिवेट यदि आपको करता है वो सर थोड़ा टाइम के लिए करता है, बराबर है ना।
हम्म। बिल्कुल।
और ख़ुद यदि आप ठान लेते हैं कि मुझे ये काम करना ही करना है, है ना।
हम्म।
और हम लोग तो एक साधना बताते हैं जो लोग नहीं कर पाते, जैसे आप बोल रहे हैं कि मैं चाहता हूँ पर नहीं कर पाता हूँ, एक्सक्यूजेस बहुत हैं, बिजी हूँ, रात को लेट हो जाता है, वैसे काम जाता है।
हम्म।
हम लोग क्या कहते हैं आपसे कि भाई रात को सोने के पहले, that is the best period, सोने के पहले क्या आंखें बंद कर लीजिए और आप अपने आप को एक्सरसाइज करता हुआ देखें, करें करिए मत, खाली विजुअलाइज करना है आपको कि मैं छः बजे उठ जाता हूँ, छः बजे उठ के जिम जाता हूँ या एक्सरसाइज करता हूँ, जो आपकी व्यवस्था है वो आपको वो पहले विजुअलाइज करना है थोड़े दिनों तक, है ना।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
ये ब्रेन स्वीकार कर ले, ब्रेन को मैसेज है, हमारे माइंड को मैसेज है कि ये मुझे करना है, राइट है ना।
हम्म।
उसके बाद कई लोग क्या सोचते हैं कि घंटा भर एक्सरसाइज करूँगा, दो घंटा करूँगा। हम कहते हैं कि आप खाली शूज़ पहन लीजिए, यदि वॉकिंग शुरू करना है आपको जूते पहन लीजिए, जूते पहन के उतार के रख दीजिए वापस, वॉक पे मत जाइए भले ही, है ना।
हम्म।
सेकेंड डे घर से बाहर दो कदम जाकर आइए, पाँच मिनट वॉक कीजिए, शुरुआत दो मिनट से कीजिए, धीरे धीरे करना है।
हम्म। जी।
और देखिए अब जो जो आप जो दो मिनट भी आप करेंगे, जूता भी पहनेंगे आप, तो आपको लगा जूते तो पहन लिए, एक राउंड लगा के आता हूँ।
हम्म। हम्म।
पाँच मिनट से शुरू किया, और कब वो पाँच मिनट आपका घंटा भर में बदल जाएगा आपको पता ही नहीं चलेगा।
जी।
और अगर आपको लगता है कि मुझे मैं मोटिवेट हो ही नहीं पा रहा हूँ, तो इतना तो आप कर सकते हैं कि रात को सोने के पहले आप रेगुलर वॉक पर जा रहे हैं, ये खाली दृश्य देखना है कि इतना राउंड मैंने हमारे गार्डन का पाँच राउंड लिए हैं, दो राउंड लिए हैं, दस राउंड लिए हैं।
हम्म।
ओनली विजुलाइज, खाली देखते रहें बस उस सीन को कि आपने वॉक के कपड़े पहन लिए, शूज़ पहन लिए और आप वॉकिंग कर रहे हैं।
जी। हम्म।
पाँच सात दिन आप खाली अपने माइंड को दिखाइए वो चीज़ कि ये आप कर रहे हैं।
हम्म।
उसके बाद शुरुआत क्या करनी है आपको, मैं जूते पहने फिर वापस खोल के रख दीजिए, स्टेप बाय स्टेप। और एक बार आपको लगन लग जाएगी ना इसकी कि बेनिफिट मिलने शुरू हो जाते हैं। फिर हमने लोगों को देखा है कि ट्रेन में भी ट्रैवलिंग कर रहे हैं वो, तो कहीं कहीं स्टेशन पे पाँच मिनट ट्रेन रुकती है ना, नीचे उतरेंगे पाँच मिनट वॉक करके आएंगे, ट्रेन के भीतर वॉक करेंगे।
हम्म। अच्छा।
हाँ हाँ, हैबिट है ना उनकी। कईयों को हम प्राणायाम करते हुए देखते हैं, एक्सरसाइज करते हुए देखते हैं, ट्रेन में ट्रैवल करते वक्त, हाँ, फ्लाइट में देखते हैं प्राणायाम करते हुए, क्योंकि बोला हमारी रोज़ की आदत है।
हम्म। जी। ओके। हाँ। हाँ, ओके। मैं बिल्कुल ट्राई करूँगा ये। अ, दीदी Narayan Reiki के बारे में बात करते हैं।
हम्म हाँ,
मुझे समझना है आपसे कि रेकी फर्स्टली क्या है, Narayan Reiki उसमें क्या होता है?
रेकी ये एक ऊर्जा है, एनर्जी है।
हम्म।
रेक का अर्थ है सर्वत्र, ब्रह्मांड में व्याप्त ऊर्जा या सर्वत्र की यानी ऊर्जा, एनर्जी।
हम्म।
आप पॉजिटिव एनर्जी बोल सकते हैं, हीलिंग एनर्जी बोल सकते हैं, जो ब्रह्मांड में प्रवाहित हो रही है, है ना।
हम्म।
ये जो कॉमन रेकी के बारे में जो हम लोग सुनते हैं सब, रेकी क्या चीज़ है, वो ये है कि ब्रह्मांड में व्याप्त ऊर्जा, एनर्जी।
हम्म।
और बेसिकली पहले के ज़माने में लोग इसकी, इस ऊर्जा का उपयोग सिर्फ हीलिंग के लिए करते थे, है ना।
हम्म।
और ये विद्या हमारी भारत की है, क्योंकि हमारे ऋषि मुनि इतनी तपस्या करते थे कि उनके हाथों में, उनके भीतर इतना पावर होता था कि वो टच करके लोगों को हील कर देते थे।
हम्म।
तो ग्रंथों में इसका आपको उल्लेख मिलेगा स्पर्श चिकित्सा के नाम से।
हम्म।
पर कालांतर में इस विद्या का प्रयोग ज़्यादा नहीं हुआ या प्रैक्टिस नहीं हुई, मान्यता नहीं मिली, जो भी रीज़न रहा हो। <clears throat> जापान के डॉक्टर मिकाओ उसुई ने इस विद्या को पुनः जागृत किया।
हम्म।
अब उनके नाम से ये विद्या प्रचलित है, रेकी के नाम से, है ना। इसमें कुछ मंत्र, कुछ सिंबल सिखाए जाते हैं आपको, आपको उसका ध्यान करना होता है और अब उस ऊर्जा, ब्रह्मांड में व्याप्त ऊर्जा है, उससे आप आकर्षित करते हैं उन मंत्रों के सहारे, सिंबल के सहारे, और अपने चक्रों में समाहित होते हुए आप दूसरों को भी दे सकते हैं, खुद के लिए भी इसका आप उपयोग कर सकते हैं।
ओके। हम्म। हम्म।
और पहले जैसे लोग कहते थे कि खाली हीलिंग के लिए प्रयोग में आती है कि आप खाली किसी को स्वस्थ कर सकते हैं, इस टच एंड हील वाली बात रहती है।
हम्म।
पर धीरे धीरे इतने अधिक इसके प्रयोग किए गए तो पता चला कि ये हर क्षेत्र में काम करती है।
हम्म।
आपको अपना कैरियर बनाना है, रिलेशनशिप सही करनी है, आदतें सही करनी हैं, बच्चों का कंसंट्रेशन पावर बढ़ाना है, कोई बिजनेस आपका बढ़ाना है, आपकी नौकरी चाहिए है, हर क्षेत्र में आप इस विद्या का इस्तेमाल कर सकते हैं। और खासियत इसकी इसकी है रेकी की,
ओके।
कि इसके बेनिफिट ही बेनिफिट हैं, किसी भी प्रकार का साइड इफ़ेक्ट नहीं है।
हम्म।
यदि समझो आपने अधिक कर दिया प्रयोग या कम कर दिया इसका प्रयोग, या उच्चारण आपने मंत्रों का सही तरीके से नहीं किया, सिंबल आपसे गलत बन गए, बस ये आपको बेनिफिट देने में, आपको फ़ायदा मिलने में थोड़ा समय अतिरिक्त लग जाएगा, लेकिन इसका कोई भी तरह का साइड या आफ्टर इफेक्ट नहीं है।
ओके।
पूर्ण रूप से शुद्ध पवित्र ऊर्जा है।
हम्म।
और जो जो आप इस ऊर्जा का प्रयोग अधिक करते हैं, आप भीतर से भी शुद्ध होते जाते हैं। आपके मन में फिर ये ईर्ष्या का भाव है, द्वेष का भाव है, आपको एफर्ट नहीं डालना पड़ता कि ये निगेटिविटी मुझे अपने भीतर नहीं रखनी है, मुझे निकाल देना है।
हम्म। हम्म।
हम लोग बोलते हैं निकाल देना। आप जब इस विद्या के संपर्क में आते हैं, इसका प्रयोग करते हैं, ये भाव ही नहीं आता कि उसने कितना अच्छा पहन रखा है।
हम्म।
हमें खुशी होती है कि उसको देखो कितना अच्छा तैयार होकर आए। एक है ईर्ष्या का भाव, उसकी साड़ी मेरी साड़ी से सुंदर कैसे है, वाह उसकी साड़ी कितनी अच्छी है, ये परिवर्तन आ जाता है।
हम्म। जी।
और Narayan Reiki में क्या फ़र्क है, है ना? जो डॉक्टर मिकाओ उसुई की चिकित्सा पद्धति या रेखी है, same one in the same is Narayan Reiki, same वही चीज़ है, है ना?
Okay.
खाली हमने उसके साथ ram ram जोड़ दिया।
हम्म।
उससे क्या बेनिफिट हुआ? उस विद्या में आपको जब आप उनके थ्रू करते वो रेखी सीखते हैं तो आपको एक जगह बैठकर वो साधना करनी होती है, विशेष समय निकालना पड़ता है कि आपको पास समय होगा, और जिसको आप भेजना चाहते हैं एनर्जी, उसको भी आपको बताना पड़ता है, उसको भी जोड़ना पड़ता है।
हम्म।
ram ram जोड़ने से, जैसे अभी आपने सुना ram ram वन ram ram टू जो सुनते हैं, अब चलते फिरते भी हम लोग खाली इंटेंशन रखते हैं कि ये जो राम की जब मैं कर रही हूँ, ये जो रेखी कर रही हूँ, इस व्यक्ति के लिए कर रही हूँ, इस कार्य के लिए कर रही हूँ, उसे इस कार्य में सफलता मिले, और अपना काम करते जा रहे हैं, भगवान का स्मरण करते जा रहे हैं, उस तक एनर्जी पहुँचाते जा रहे हैं।
हम्म। जी।
ये बेनिफिट हमारे पास बहुत बड़ा है कि हमें एक जगह विशेष टाइम निकाल कर बैठना है।
हम्म।
अब देखो, अब देखो सब लोग व्यस्त हैं आजकल, सब लोग बिजी हैं, बहुत बिजी हूँ, बहुत बिजी हूँ, बहुत बिजी हूँ, है ना।
बिल्कुल। हम्म।
ऐसे में अगर हम टीच करने जाएँ कि आप रेखी सीखिए, आपके लिए बहुत बेनिफिट, उनका यही बोलना होता है कि हमारे पास समय कहाँ है, सीख भी लेंगे तो करने के लिए समय चाहिए हमको।
हम्म।
तो आपको अतिरिक्त समय नहीं देना पड़ता। आप ट्रैवल कर रहे हैं, बस में ट्रैवल कर रहे हैं, ऑटो में ट्रैवल कर रहे हैं, आप बातचीत कर रहे हैं। अभी जैसे मैं आपसे बातचीत कर रही हूँ, ऐसी अवस्था में भी हम लोग रेकी दे सकते हैं, आपको पता ही नहीं चलेगा।
हम्म। अच्छा।
हाँ, भीतर ही भीतर में चल रहा है, भगवान का स्मरण भी चलेगा, इंटेंशन भी चलेगा।
हाँ। हाँ। ओके, ओके। काफ़ी इंटरेस्टिंग है। अ, इसके बारे में मुझे आपसे और पूछना है।
हम्म हम्म।
अ, तो आपके लाइफ में रेकी का जो फर्स्ट इंस्टेंस था वो कैसे हुआ? मतलब आपके लाइफ में रेकी कैसे आई? आपने क्यों रेकी वाला रास्ता चूज़ किया?
रेकी सीखने के पहले या इसमें इस दुनिया में प्रवेश करने, रेकी की दुनिया में प्रवेश करने के पहले एक हम एक साधारण गृहिणी, हम जो घर हाउस वाइफ आप लोग बोलते हो, जो सिंपल सा जीवन था, मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते थे, छोटे छोटे बच्चे हैं, उनका पालन पोषण करना, वही सब जो आम दुनिया करती है वैसा ही जीवन चल रहा था।
हम्म। हम्म।
रेकी का तो शब्द भी, ये रेकी शब्द भी नहीं सुना था हमने कभी अपने जीवन में।
हम्म।
ये संयोग रहा 1995 की बात है। हम लोग सात कपल, मेरे हस्बैंड के फ्रेंड्स, हम लोग सात कपल, हम लोग लोनावाला गए थे। छोटे छोटे बच्चे थे हमारे, किसी का बंगलो हमको मिला हुआ था।
हम्म।
उन दिनों तो इतने साधन भी नहीं थे ना, किसी की जगह वहाँ पर थी, तो हम लोग जस्ट पिकनिक मनाने के लिए दो तीन दिन साथ में रहेंगे, ऐसा एक जन का था, वहाँ गए हुए थे।
हम्म।
वहाँ पहुँचे, उसके थोड़ी देर बाद ही हमारे ग्रुप के मेंबर के एक बच्चा, तेरह साल का बच्चा था वो, उसको बहुत तेज़ ठंड लगना शुरू हो गई और देखते देखते इतनी तेज़ फीवर, उसको कम से कम जितनी रजाइयाँ उस वक्त उस बंगले में थी आठ दस, उसको उड़ाते चले गए।
हम्म।
उसके बाद भी कांप रहा था बुरी तरह एकदम से।
हम्म।
और हमारे पास किसी के पास कोई मेडिसिन नहीं, कोई सुविधाएँ नहीं, कोई मोबाइल तो था नहीं कि फ़ोन करो और मंगवा लो।
हम्म।
फिर उस बंगले में जो केयर टेकर माली था जो वहाँ रहता था, उसने बोला कि मैं अभी साइकिल पर जाकर क्रोसिन लेकर आता हूँ मार्केट से। क्रोसिन उन दिनों चलती थी, क्रोसिन लेके आता हूँ।
जी।
वो साइकिल लेके चला गया लेके जाने के लिए।
हम्म।
वो तो चला गया और ये काँप रहा था और हम सब ये देख रहे थे कि इसको कुछ इतनी देर में, कितनी देर में दवाई आएगी, कब कैसे ठीक होगा, क्योंकि वो जो बंगला भी था वो इंटीरियर में था।
हम्म।
वो बोल कर गया था कि हमको टाइम लगेगा और मिल भी जाएगी क्या, मैं नहीं बोल सकता, मैं ट्राई करता हूँ मिल जाए क्रोसिन ऐसा।
हम्म।
तो हमारे ग्रुप में से एक लेडी ने बोला कि मैं रेकी जानती हूँ, मैं इसको रेकी देती हूँ, ये रेकी देती हूँ, ये ये भी नया कुछ सुनने मिला। तो हम सब ही कमरे में बैठे हुए थे, बातचीत कर रहे थे और वो काँप रहा था। तो उसने सबको रिक्वेस्ट किया कि आप सब लोग बाहर चले जाइए।
जी।
हमसे सबसे कहा गया कि मैं इसको रेकी दूंगी, मुझे शांति का वातावरण चाहिए, आप लोग बातें करोगे तो अब आप लोग बाहर चले जाइए। सब बाहर चले गए और मुझे उत्सुकता है कि मैंने कहा ये क्या करने वाली है, मैं इसको रिक्वेस्ट करी कि मैं कोई बात नहीं करूँगी, मैं साइड में बैठी रहूँगी एक जगह। तो बोला ठीक है, आप आंखें बंद करके बैठे बैठे रहिए। अब मैंने कहा आंखें बंद करके बैठूंगी तो मुझे कैसे पता चलेगा आप क्या कर रहे हैं, तो है ना, मैं शांति से बैठूंगी, निश्चित है। हमने देखा कि उसने उस वो बच्चा तो रजाइयों से ओवरलोडेड था, उसके इधर हाथ रखा बस रजाइयों के ऊपर ही, और आंखें उसने बंद की।
हम्म।
अब वो मुंह से क्या बोल रही थी, कुछ थोड़े होंठ तो मुझे हिलते हुए दिखाई दिए उसके, अब क्या कर रही थी कुछ पता नहीं। पर मुझे आश्चर्य हुआ कि दस मिनट के भीतर उस बच्चे का कांपना बंद हो गया और फिर खर्राटे की आवाज़ आई, इसको गहरी नींद आ गई।
हम्म।
उसको जो ही नींद आई उसने अपने हाथ उठा लिए और मुझे भी बोला कि आप भी बाहर चलो, मैं भी बाहर जाती हूँ, इसको सोने दीजिए। पंद्रह बीस मिनट बाद में दवाई आई तो उस बच्चे को देखा तो गहरी नींदों में था।
हम्म।
तो बाकी लोग जेंट्स जो साथ में थे उनका कहना था कि उठाकर दवाई देना उचित नहीं है, सोया हुआ है, उसको सोने दीजिए, उठेगा जब देखते हैं क्या करना है। लगभग तीन घंटे बाद वो उठा और जब उठा तो रजाई जोर से फेंकी और जंप करता हुआ उठा पलंग पे से।
अच्छा।
हाँ हाँ, और मम्मी बहुत ज़ोर से भूख लगी, खाने को दो।
हम्म।
खाना खा लिया, बैट बॉल खेल लिया। हमने कहा कोई मेडिसिन कोई कुछ नहीं गई थी पेट में। हमने उस महिला से पूछा फिर ये क्या चीज़ है, आपने क्या किया, क्या मुझसे उच्चारण किया?
हम्म।
क्योंकि पहले तो मुझे इतना समझ में नहीं आया, खाली हाथ रखा है कुछ ऐसा।
हम्म।
पर जब ये मैजिक देखा, चमत्कार देखा कि जो कांप रहा था ये बच्चा और एकदम नॉर्मल, उसके बाद दोबारा उसको फीवर नहीं चढ़ा।
हम्म।
हम लोग चार दिन वहाँ रुके थे, वॉज फिट एंड फाइन। तो उसने बताया ये रेकी विद्या है और अहमदाबाद से कोई टीचर आते हैं महीने में एक बार, वो सिखाते हैं।
हम्म।
मुंबई में हर जगह अवेलेबल ये व्यवस्था नहीं है, ठीक। पर मुझे उस विद्या के बारे में आकर्षण तब महसूस हुआ जब उसने मुझसे कहा कि अभी तो मैंने फर्स्ट लेवल किया है, उसमें टच करना ज़रूरी जिसको हम हीलिंग दे रहे हैं।
हम्म।
अब वो जब आएंगे टीचर तो मैं सेकंड लेवल करूँगी, तब उसमें ये व्यवस्था है कि आप इधर बैठे हैं, आप अमेरिका में यदि आपका कोई नियर डियर है, मतलब इतने डिस्टेंस पर भी है, तो आप उसको हील कर सकते हैं।
अच्छा। हाँ। हम्म।
ये चीज़ तो मुझे एकदम नहीं लगी कि आप इधर बैठे हैं और बच्चों को सिक्योर कर सकते हैं, उनका कंसंट्रेशन पावर भी बढ़ा सकते हैं, आपके बच्चे कहीं पिकनिक पर गए तो उनको सेव कर सकते हैं।
हम्म।
अब ये जो उसने ये सारी चीज़ें बताई तो इसके प्रति आकर्षण बढ़ गया कि ये भी तो ज़बरदस्त विद्या है कि आप यहाँ पर बैठे हो, आप दूसरी जगह एनर्जी भेज के हील कर सकते हैं। तो सीखने की उत्सुकता जागी और फिर इस लाइन में जब बेनिफिट मिलते चले गए, करते चले गए, आगे बढ़ते चले गए, और फिर कब समझ में धीरे धीरे आने लगा कि अभी इसमें हम लोग टोटल पॉजिटिव शब्द बोलते हैं।
हम्म। हम्म।
रेकी में जब उसको हील भी करते हैं तो इसमें डॉक्टर मीका उसी के पांच नियम दिए गए हैं कि आज मैं झूठ नहीं बोलूँगा, सत्य बोलूँगा, ऐसे सब वो सब। तो एफर्मेशन भी अपनी ताकत रखते हैं इसके साथ, ये तभी समझ में आया।
ओके। हम्म।
फिर जब भी देखो हम लोग लेडीज़ लोगों को यदि आप बोलोगे कि रोटी बनानी आ जाती है, आलू का पराठा आ गया तो हम फूल गोभी का बना लेते हैं, पनीर का बनाते हैं, चीज़ का बना लेते हैं।
<laughs> बिल्कुल।
फिर धीरे धीरे वो चीज़ें ऐड होती गई, खुद के विश्वास इतना बैठा इस विद्या पर।
हम्म।
आज यदि मुझे लगता है कि आज बच्चे डॉक्टर बने हुए हैं, टोटल मेरिट बेसिस पे आए हुए हैं, ऊंचाई पर हैं, मैंने उनके पर बहुत प्रयोग किया, बहुत साधना की, बहुत।
हम्म। हम्म।
वो पेपर लिखने जाते थे, समझो दस से एक बजे तक तीन घंटे उनका पेपर है, तो मैं नौ बजे अपनी सीट पर बैठती थी, फ़ोन अंगेज, बाहर घर के बाहर लॉक कि कोई डोरबेल भी नहीं बजाना चाहिए,
हम्म। हम्म।
और एक घंटे बाद तक लगातार एक ही स्थान पर बैठकर उनको रेकी देना, ये अभी तक भी मेरा चलता है, अभी तक भी चलता है, और बेनिफिट बहुत मिल रहे हैं।
जी। हम्म।
और राम राम का इसको जोड़ने से सबसे बड़ा लाभ ये हो गया ना कि आपको दूसरे काम करते हुए आप आराम से कर सकते हैं, आपको अतिरिक्त समय निकालना ही नहीं पड़ता।
बिल्कुल।
एक तो ये फर्स्ट बेनिफिट एक।
हम्म।
दूसरा बहुत बड़ा लाभ ये है कि हमारा शास्त्र कहता है कि अंतिम समय में, अंतिम क्षण में यदि आपके मुख से राम राम निकल गया, राम शब्द एक बार भी निकला तो सीधे बैकुंठ के द्वार आपको खुले हुए मिलेंगे।
हम्म।
पर उसके लिए आपको साधना प्रैक्टिस चाहिएगी ना, नहीं तो ये दुखता है वो दुखता है वो।
जी। <laughs>
अब क्या है, सोते जगते वो राम राम बोलना नहीं पड़ता, निकलता ही है, बसता रहता है।
हम्म।
अभी आपसे ही बात करें तो भीतर बज रहा है वो, और सबको आदत पड़ चुकी है। जो जो जुड़ता है, एक बार आपने कहा ना कि आपके कई परिचित हैं, उनसे भी आप पूछेंगे तो आपसे वो ही कहेंगे वो कि हमारे भीतर जब चलता रहता है।
हम्म। ओके। हम्म।
किसी को अच्छा करते देखेंगे तो राम राम इक्कीस, किसी से कुछ गलती हुई तो राम राम इक्कीस। अभी तो ये अवस्था है लोगों की, लोग शेयर करते हैं सत्संग में कि टीवी या फिल्म में हम कुछ देख रहे हैं गलत है, अब वो तो पिक्चर है ना, वो तो एक्टिंग है, फिर भी हमारे मुंह से उसको बचाने के लिए राम राम निकल पड़ता है।
हम्म। हम्म। जी। <laughs> ओके।
ऐसी अवस्था है। हाँ
वाह। पर अ, ये मुझे एक चीज़ पूछनी है कि रेकी और राम राम, अब कोई ऐसा इंसान भी होगा जो रेकी सीख नहीं पा रहा है या सीख नहीं सकता, तो सिर्फ राम राम बोलने से भी हो सकता है?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हम लोग सब चीज़ों की ट्रेनिंग देते हैं।
हम्म।
जैसे समझो अब ट्रैवल करते टाइम इतनी आदत पड़ गई हम लोग को, कोई बगल में ही बैठा है उसको सिखाना है तो उस टाइम तो रेकी नहीं सिखा सकते ना, माला सबको सिखा देते हैं, एफर्मेशन सिखा देते हैं, शब्दों की ताकत बता देते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
अपना हमारी छोटी छोटी बुक्स हैं वो पर्स में हमारे साथियों की रहती है, वो उसको गिफ्ट कर देते हैं।
हम्म। जी। हम्म। और रेकी मतलब क्या एक नॉर्मल इंसान रेकी सीख सकता है, मेरे जैसा इंसान?
आराम से, आराम से। हम सात साल के बच्चों को ट्रेनिंग देते हैं।
अच्छा।
हाँ, कोर्सेज बने हुए हैं।
ओके। हाँ।
हाँ, आराम से एटी इयर्स नाइन्टी इयर्स के लोग सीख रहे हैं।
जी। ओके। हम्म। हम्म। ओके।
और हम तो कहेंगे आप लोग कर लीजिए कोर्स, आपको डबल बेनिफिट होगा।
हम्म। हम्म।
और यंग जनरेशन को तो और भी करना चाहिए। आप सोचिए, देखिए मुझे ये विद्या आज इस एज में मिली है और इतना बेनिफिट है वो आप लोग सब लोग जानते ही हैं, सब कुछ सबके सामने दिख ही रहा है।
हम्म। हम्म।
ये चीज़ हमें साठ साल के होने पर मिली, आपको तो इतनी छोटी उम्र में मिल रही है, कितना बेनिफिट ले सकते हैं इसका बताइए, सोचिए आप।
हम्म। जी।
मैंने हमेशा से रेकी को इस नज़रिए से देखा था कि रेकी, जिस तरह से आपने भी कहा कि लोनावाला में अ, उस बच्चे की तबीयत ख़राब हो गई थी तो उसे हीलिंग के लिए इस्तेमाल किया गया, बट रेकी का इस्तेमाल करके लाइफ में, करियर में सक्सेस भी पाई जा सकती है।
हर जगह, हर जगह, हर जगह ऐसा कोई क्षेत्र हमको नहीं मिला जहाँ हम रेकी का प्रयोग नहीं कर सकते हैं।
ओके। ओके। तो सक्सेस के लिए कैसे यूज़ होती है रेकी?
देखो, आप रेकी सीखते हैं, आपको किसी पर्टिकुलर क्षेत्र में सफलता हासिल करनी है, उसका एफर्मेशन आपको बताते हैं कि एफर्मेशन आप क्या बोलेंगे, मैं इस क्षेत्र में टॉप पर हूँ।
हम्म। हम्म।
आपको विजुलाइज करना सिखाते हैं। जब आप सीखने के लिए आते हैं और आप बता देते हैं टीचर को कि मेरा ये मकसद है, मैं इसलिए सीख रहा हूँ, तो कौन सा एफर्मेशन पर आपको फोकस अधिक करना होगा, क्या विजुलाइज करना होगा, वो सारा आपको बताते हैं, बराबर है।
हम्म। हम्म।
अब देखो, विजुलाइज जब आप करते हैं नियमित रूप से, आप रेकी करते हैं, एफर्मेशन बोलते हैं, ram ram का उच्चारण करते हैं, तो वो चीज़ें रास्ते आपको मिलते जाते हैं कि अगर आपको ऊंचाई पर पहुंचना है तो किस रास्ते से आपको आगे बढ़ना है, क्या एफर्ट डालने हैं।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
आपका ब्रेन, आपकी बॉडी आपसे वो एफर्ट करवा लेती है।
हम्म। तो अ, एक और चीज़ यहाँ पे आती है, जैसे आपके वेबसाइट पे मैंने तीन वहाँ से वर्ड्स पिक किए थे, एक narayan reiki थी जो आपने समझा दी, एक करुणा रेकी और वरदान रेकी। अब ये दो क्या चीज़ है?
अब पूरा से पूरा देख देखभाल कर आए हो।
<laughs>
narayan reiki जो आम प्रचलित है रेकी, सब जगह आप जाओगे आपको आप सीख सकते हैं किसी से भी, मतलब अदर देन narayan reiki भी जो चीज़ जो लोग सिखाते हैं, दूस-, दूसरी रेकी से जो जुड़े हुए हैं, ये सिंपल हमारी रेकी है, है ना।
हम्म। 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 हम्म।
पर कुछ हाँ, कुछ सिंबल्स हम लोगों ने इसमें ऐड किए हैं।
हम्म।
अब क्या है कि इतना इसमें इन्वॉल्व हो गए हैं, खाना पीना सोना बोलेंगे तो दिस इज ओनली reiki, सारे दिन दिमाग में वही चलता है।
हम्म।
तो जब ध्यान साधना में बैठते हैं तो कुछ कुछ चीज़ें देखो दिखाई भी देती हैं, अगर एफर्ट ला के देखना चाहेंगे तो नहीं दिखता है, सहज में फ्लोट होकर आ जाता है तो आ जाता है।
हम्म। हम्म।
तो वो सिंबल भी हम लोगों ने इसमें ऐड किए हैं narayan reiki में, है ना। और उसके, उसका अगला स्टेप, आपने ग्रेजुएशन कर लिया, पोस्ट ग्रेजुएशन बोल लीजिए करुणा रेकी को आप, उसका ऊपर वाला वर्जन है वो, उसमें कुछ अधिक सिंबल्स दिखाए गए हैं।
हम्म।
narayan reiki में क्या है, पर्टिकुलर सेट ऑफ सिंबल्स हैं।
हम्म।
जब आप वो करने के लिए बैठेंगे तो आपको सारे सिंबल्स यूज़ करने पड़ेंगे, सबका साथ में लेना पड़ेगा, है ना।
जी। आप जी।
करुणा रेकी के सिंबल इटसेल्फ इतने पावरफुल हैं, है ना, उसमें दो दो तीन तीन ही आपको लेने पड़ते हैं।
हम्म।
उसमें पर्टिकुलर चीज़ के लिए पर्टिकुलर सिंबल है, जैसे किसी की हैबिट सुधारनी है तो आपको ये सिंबल यूज़ करना है,
हम्म। हम्म। ओके।
Narayan reiki में क्या आपको हैबिट के लिए बोलिए, कंसंट्रेशन के लिए बोलिए, हीलिंग के लिए बोलिए, कुछ चीज़ आप पाना चाहते हैं उसके लिए बोलिए, वो सेम सिंबल आपको यूज़ करने होंगे।
हम्म। हम्म। ओके।
पाँच है, पाँचों के पाँचों आपको यूज़ करने होंगे।
हम्म।
करुणा रेकी में है अलग अलग चीज़ के अलग अलग है। जैसे शक्कर है तो शक्कर खाली मिठास पैदा करेगी, आप नमकीन की जगह उसको यूज़ नहीं कर सकते हैं, है ना, है ना।
हम्म। <laughs> जी।
तो इसमें करुणा रेकी में जो सिंबल्स हमारे हैं, हैबिट्स के लिए अलग है। हैबिट सही करनी है तो ये सिंबल यूज़ होगा, बिजनेस डेवलप करना है तो आपको ये होगा, रिलेशनशिप के लिए आपको चाहिए तो सिंबल, ऐसे अलग अलग सिंबल्स हैं,
हम्म। हम्म।
है ना ये। और एक तीसरा आपका आ गया वरदान रेकी, ये हमारा अपना कृपा है उसकी, अपना अपन बोलें क्रिएशन बोल दीजिए, जो भी कृपा बोल दीजिए, ये अपना है।
हम्म।
ये सबसे ऊपर लेवल की है, अधिक पावरफुल है।
इसमें क्या होता है?
सब में सिंबल है, सिंबल सब में है, है ना, बस उसकी पावर बढ़ती चली जाती है।
हम्म। हम्म। ओके।
और मैंने ये नोटिस किए, जो अपने एक्सपीरियंस से जाना है कि आप Narayan Reiki करो, करुणा रेकी करो, वरदान रेकी करो, हम तो सब करने बोलते हैं लोगों को क्योंकि बहुत बेनिफिशियल है, है ना।
हम्म।
पर पावर उसका, उस शक्ति का पावर और बढ़ जाता है जब हम सही, उचित, सकारात्मक, आदर सूचक शब्दों का प्रयोग करते हैं।
हम्म। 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 पॉजिटिव।
पॉजिटिव। हाँ
ओके। और आपने सिंबल्स की बात की, सिंबल्स एग्जैक्टली क्या होते हैं? कोई एग्जांपल आप दे सकते हैं?
देखो, आपने ओम देखा है, राइट, वो भी सिंबल है एक, है ना।
हाँ। ओके।
इसी तरह के जैपनीज सिंबल Narayan Reiki में आते हैं, और बाकी जो करुणा रेकी है, जो वरदान रेकी, इसी तरह के कुछ कुछ पिक्चर्स आप कह सकते हैं, वो हमको ड्रॉ करने होते हैं खाली मन में।
हम्म। हम्म। ओके। हम्म। हम्म।
शुरू में आपको टीच करते वक्त पेपर पेन चाहिए आपको सीखने के लिए, और इतने आसान और सरल हैं कि अधिकांश तो आप क्लास जब कर रहे हैं तब भी ड्रॉ करना सीख जाते हैं।
ओके।
प्रैक्टिस कर, इतना प्रैक्टिस करवा देते हैं, फुल डे का क्लास रहा तो इतनी प्रैक्टिस हो जाती है कि आप घर जाने तक आप सिंबल सीख लेते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म।
और नहीं तो तब पाँच सात दिन आपको बुक सामने रखनी पड़ती है, देख देख के आपको बनाना होता है।
जी।
आप रोज़ वही वही बनाएंगे तो आपको याद हो जाता है।
हम्म, ठीक है। अ, रेकी सीखने के लिए कितना समय लगता है?
देखो, आजकल व्यवस्थाएं बहुत आसान कर दी गई है। पहले ये व्यवस्था थी, अभी भी जो लोग ट्रेडिशनल रेकी फॉलो करते हैं उन लोग पूरा पूरा दिन लेते हैं, दो दिन शुरुआत फर्स्ट डिग्री के लिए।
हम्म। अच्छा। हम्म।
इसमें डिग्रीज होती हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड।
हम्म।
सुबह दस बजे स्टार्ट करते हैं, ग्यारह बजे करते हैं, शाम को पाँच बजे तक लेते हैं, छः बजे तक लेते हैं, दो दो दिन लेते हैं।
हम्म।
उसमें आपको पूरा थोड़ा सिखाते हैं, टच हीलिंग कैसे करना है, एब्सेंट कैसे करना है, सारा।
हम्म।
हम लोगों ने थोड़ा कोर्स आसान कर दिया है, क्योंकि हर एक व्यक्ति उतना समय नहीं दे पाता और कोर्स की फ़ीस भी हम लोग नॉमिनल लेते हैं बहुत, इसलिए कि अधिकाधिक लोगों तक ये चीज़ें पहुंच सकें।
ओके। हम्म। हम्म।
फर्स्ट थिंग। सेकंड ये भी कि यदि सामने वाला यदि आके हमको बोलता है कि हमारी इच्छा है सीखने की और पर इतना नहीं दे पाएंगे, आप सीखिए।
हम्म। ओके।
फीस की डोनेशन चार्ज लेते हैं, वो हम लोग उसका माफ़ कर देते हैं। जितना तुम दे सकते दे दो, नहीं दे सकते हो इट्स ओके, बट आप प्रेयर कीजिए, सीखिए, आराम से सीख सकता है, आराम से सीख सकता है।
तो कोई गरीब इंसान भी सीख सकता है। हम्म।
और आजकल ऑनलाइन भी सिस्टम है हमारा, तीन घंटे में पहले दिन, तीन घंटा दूसरे दिन, आपका जितना समय आप दे सकते हैं उतने समय के भीतर आपकी सुविधा के अनुसार हम लोग सिखा देते हैं।
हम्म।
ऑफलाइन सीखना है तो, ऑनलाइन सीखना है तो एटलीस्ट आपको चार घंटा तो चाहिए ही होता है, तीन से चार घंटा।
जी। जी। ओके। आपकी वेबसाइट पे एक और चीज़ मैंने देखी, आपने लिखा है वहाँ पे कि कलयुग में सतयुग के विचार, अ, इसका क्या मतलब होता है?
देखो, लोग बोलते हैं कलयुग चल रहा है, है ना, ये कलयुग है ऐसा कहा जाता है, और हम लोग कहते हैं सतयुग है।
हम्म। जी। हम्म। इसके पीछे रीज़न क्या है?
इस रीज़न ये, देखो आप जैसा बोलोगे वैसे दुनिया बनती चली जाएगी, है ना।
हम्म।
फॉर एग्जाम्पल, सुबह अर्ली इन द मॉर्निंग, जैसे हमने कहा हम लोग जल्दी उठते हैं, चार बजे उठते हैं, है ना, तीन बजे उठते हैं।
हम्म।
कई लोगों का वो सोने का समय है, जो लेट तक सोते हैं, अभी सोएंगे फिर सुबह लेट तक उठेंगे।
<laughs> बिल्कुल।
तो जो मॉर्न हमारा उठने का समय है, हम लोग शुद्ध पीरियड बोलते हैं उसको, वो सतयुगी पीरियड है।
हम्म।
हमारे लिए कौन सा टाइम है वो? सतयुग का समय है वो, है ना।
ओके।
और कलयुग सतयुग सब हमारे भीतर है, क्योंकि हम जैसा होते हैं, है ना, वैसे ही हमारी दुनिया बनती चल जाती है।
हम्म।
आप देखिए, जो ड्रिंक करने वाले होते हैं वो एक जगह एकत्रित हो जाते हैं, चाय पीने वाले वो एक जगह जमा हो जाते हैं, सत्संगी एक जगह जमा हो जाते हैं।
हम्म।
तो कलयुग चाहे लोगों के लिए होगा, पर हम लोग सतयुग युगी हैं और लाने का प्रयास कर रहे हैं।
हम्म। जी।
जो वैल्यूज़ हमें दी गई थी बचपन में, हमें भी दी गई थी, आपके पेरेंट्स भी दे रहे हैं, हर पेरेंट्स अपने बच्चों को देता है, उसी वैल्यूज़ को पुनः जागृत कर रहे हैं।
हम्म।
They are very valuable, that values are.
hmm. Okay. तो ऐसा क्यों होता है कि कुछ जैसे बच्चे होते हैं बचपन में या थोड़े उम्र हो जाती है उसके बाद में वो राह भटक जाते हैं अपनी, वो क्या करे जब वो नेगेटिव पाथ पे निकल गए हैं?
हाँ, देखो, पहली बात तो ये कि आपके घर का वातावरण कैसा है, फर्स्ट थिंग, है ना।
हम्म।
पेरेंट्स का घर में आपसी संबंध कैसे हैं, है ना।
हम्म।
बच्चों को इतनी छूट होनी चाहिए, देनी चाहिए हमें कि वो अपने मन की बात कह सकें।
हम्म।
जब वो घर में शेयर नहीं कर पाता है कोई बात, तो बाहर जाके रास्ता भटकने की संभावना पूरी रहती है।
हम्म।
अच्छा, हमने कहा ना कि हमारे घर में कोई ध्यान रखने वाला नहीं था, माँ नहीं थी, चार बच्चे और ना फाइनेंशियल पोजीशन ऐसी, फिर भी मेरे पिताजी की नज़र हम पर थी सबकी।
हम्म।
तो सबके सब हम लोग लाइन पर है। उस वक्त खैर ज़माना भी सीधा सरल था, आज का ज़माना में भी फ़र्क है, पर जो बच्चे हमने जो नोटिस किया वो ये कि वो बच्चे जल्दी भटक जाते हैं जिन्हें परिवार की तरफ से सपोर्ट नहीं मिलता है, बट पेरेंट्स की निगाह नहीं रहती।
हम्म।
आज मोबाइल लेके देते हैं, आजकल छोटे छोटे बच्चों के हाथ में मोबाइल देखा जाता है, बच्चा क्या देख रहा है पेरेंट्स को समय नहीं है देखने का।
हम्म। हम्म।
मोबाइल पकड़ा दिया कि शांत हो जाएगा, खाना खा लेगा, खाना खाते वक्त वो देख क्या रहा है, वो खाने के साथ वो भी तो भीतर जा रहा है।
जी।
तो उतनी अटेंडेंस पेरेंट्स को बच्चों के लिए देनी होगी।
हम्म।
मुझे अब एक महिला से मिलना हुआ, वंडरफुल शी लेडी, बहुत अमीर घर से है वो, पीहर side, she is only child, इकलौती बेटी है, पेरेंट्स के पास फाइनेंशियल पोजीशन वेरी हाई, ससुराल में लव मैरिज करके गई, वहाँ भी फाइनेंशियल पोजीशन बहुत बहुत अच्छी है, बहुत स्ट्रांग है, बस वहाँ पर इधर खाली माता पिता और सिंगल चाइल्ड ये लड़की, और वहाँ पर चार भाइयों की फैमिली, हस्बैंड चार भाई, और सब जॉइंट में, किचन एक है, सब joint, business joint, business joint में है।
हम्म। हम्म।
लव मैरिज थी, पहले इसके फादर मना कर दिए थे कि इतने बड़े घर में मेरी बेटी एडजस्ट नहीं कर पाएगी तो नहीं दूंगा, पर बेटी नहीं मानी।
हम्म।
और ये चीज़ उसके फादर ने लड़के के फादर के सामने भी रख दी कि यहाँ ये अकेली बहुत मैंने इसको ऐसे पाला हुआ है और यहाँ आपके घर में तो बहुत जॉइंट फैमिली है, तो मेरी मंशा इसलिए कम है देने की बच्ची को, पर ये मान नहीं रही है ये कि आपके घर में एडजस्ट हो पाएगी, मुझे डाउट है।
हम्म। हम्म।
मैं तो लड़के के पिताजी बहुत समझदार है ना, बोले जब बच्चे देखो नहीं मान रहे हमको करना पड़ेगा, शादी करनी होगी, पर आप जब बोलोगे, आपकी बेटी जब बोलेगी, मैं इसको अलग फ्लैट की व्यवस्था मेरी है, मेरे पास प्रॉपर्टी है, फ्लैट है, मैं इसको शिफ्ट कर दूंगा।
हम्म।
ये जिस दिन बोलेगी मैं इसको शिफ्ट कर दूंगा, हमारी तरफ से कोई प्रेशर नहीं है इसके ऊपर, आपके बच्चों जैसे बोलेंगे वैसे हम करने तैयार हैं। शादी होके वहाँ चली गई और पेरेंट्स को थोड़ा सा कि इतने बड़े जॉइंट फैमिली में कैसे रहेगी वगैरह वगैरह, उससे बार बार उसके पिताजी का बोलना कि तू जिस दिन बोलेगी तेरे फादर इन लॉ ने बोल रखा है कि मैं अलग घर लेके दूंगा, अगर वो नहीं लेके दूंगा तो मैं लेके दूंगा, पर तुमको कोई तरह की असुविधा नहीं होनी चाहिए।
हम्म।
बोला मैं अलग न तो आज होंगी न भविष्य में होंगी, मैं रहूँगी साथ में, थोड़े एडजस्टमेंट मुझे करने पड़ते हैं, पर अभी बच्चे हैं उसके छोटे छोटे, तो उसका ये कहना है कि जो संस्कार, जो सिक्योरिटी, जो प्यार इसे जॉइंट में मिल रहा है, वो मेरे अकेले होने के बाद इसमें नहीं मिलेगा।
हम्म। हम्म।
मेरे बच्चे, दो बच्चे हैं छोटे छोटे, तो वो बोल रहे कि अकेले रहने के, जब मैं अकेले चली जाऊंगी तो I am working, she is highly educated, she is working.
hmm.
वो बोल रहे कि हेल्पर्स के भरोसे मेरे बच्चे पलेंगे, तो दस साल बाद यदि मैं आज अलग होती तो आज़ाद होने के लिए हो रही हूँ, तो मुझे बहुत भारी रकम चुकानी पड़ेगी आज़ादी की मेरी।
हम्म।
जब न तो संस्कार इनके भीतर होंगे, न सुरक्षा होगी, न प्यार मिलेगा अलग होने के बाद, तो उस वो चीज़ मुझे मेरे बच्चों को देनी है।
जी।
अलग तो मुझे होना ही नहीं है, ना आज होना ना भविष्य में होना है। तो ये कल्चर भी यंग जनरेशन में आ रहा है, सुनकर बहुत अच्छा लगा हमें।
हम्म।
उसकी सासू माँ बोली बीच बीच में मैं रहने आ जाऊंगी, ऐसा नहीं। तो बोले आप बीच बीच में आएंगे दो चार दिन, वो नहीं हो। यहाँ चाचा ताऊ का इतने सिक्योर है मेरे बच्चे, कभी कोई गोदी में ले रहा है, कभी कोई गोदी में लाड़ कर रहा है, ये लाड़ मेरे बच्चों को नहीं मिलेगा।
हम्म।
ये चीज़ मेरे को नहीं मिली हुई है तो मुझे मेरे बच्चों को देनी है।
जी।
तो उसकी जब मैंने उसकी बात सुनी तो मुझे ऐसा बहुत अंदर से ही बात भीतर आई कि ये बात मुझे यंग जनरेशन तक पहुंचानी है कि बच्चों के अंदर संस्कार जॉइंट फैमिली में जो आते हैं, जो सुरक्षा उन्हें मिलती है, जो प्यार मिलता है, वो बाहर अकेले रह के नहीं मिलने वाला।
हम्म। बिल्कुल।
क्योंकि कपल इतना व्यस्त रहता है आजकल, क्योंकि पढ़े लिखे बच्चे हैं आप लोग जो नौकरी करते हैं, आप लोग पूरा दिन तो आपका आपकी जॉब में निकल जाता है, बच्चों के पास टाइम क्या है आपके पास देने के लिए?
हम्म।
और क्या सिखाएंगे हम बच्चों को, क्योंकि जब बच्चों के पास हम होते ही नहीं है तो क्या सिखाओगे आप?
जी। हम्म।
और जॉइंट फैमिली में बच्चा कब सीख लेता है आपको पता ही नहीं चलता।
बिल्कुल। ये बात मुझसे मेरी अ, मम्मी ने भी कही थी। मम्मी जॉइंट फैमिली से आई थी, शादी के बाद में जॉइंट फैमिली से थोड़ी छोटी वाली फैमिली हो गई थी, बट फिर भी थी तो जॉइंट फैमिली। बट उन्होंने मुझसे कहा था कि बचपन में हमें पता ही नहीं चलता था, हमारी खुद की मम्मी ने हमें कभी देखा नहीं, बट हम फिर भी बड़े हो गए और अच्छे संस्कारों से बड़े हो गए क्योंकि इतने सारे लोग थे।
देखा नहीं, हाँ। हाँ।
तो ये बात तो बिल्कुल सच है। हम्म। जब हम लाइफ की बात करते हैं, मेरी जनरेशन में स्पेशली ये बात बहुत चलती है कि लाइफ का पर्पस क्या है। सब लोग इस क्वेश्चन के पीछे बहुत भागते हैं कि लाइफ का पर्पस ढूंढो। आपके अकॉर्डिंग लाइफ का पर्पस क्या है और आपकी लाइफ का पर्पस क्या है इस वक्त?
ओके, देखो इसके लिए बहुत खोजना है ऐसा कुछ नहीं है, है ना।
हम्म।
जीवन सचमुच देखा जाए तो बहुत सीधा सरल है, सीधा सरल है।
हम्म।
जिस शास्त्र पर, नारायण शास्त्र पर हम लोग उसके अनुसार चलते हैं ना, उसमें सीधी सरल भाषा में कहा गया है कि मनुष्य जीवन आपको क्यों मिला है, कि इसके पहले भी हमने बहुत सारे जीवन जिए हैं, क्योंकि चौरासी लाख योनियाँ होती है ऐसा शास्त्र कहता है।
हम्म।
कई जन्मों को जीने के बाद हमें मनुष्य जीवन मिला है, है ना।
जी।
और एकमात्र ये योनि, ये जो मनुष्य देह है, ईश्वर को पाने का इकलौता साधन है।
हम्म।
और किसी योनि में आप ईश्वर को नहीं पा सकते हैं, सिर्फ इसी योनि में पा सकते हैं।
हम्म।
और कैसे पा सकते हैं? नित्य खाली स्मरण करते रहेंगे भगवान का, उससे नहीं होगा, क्योंकि हम लोग साधु सन्यासी नहीं हैं, हम गृहस्थ जीवन में जीते हैं।
जी।
तो आप उद्देश्य खोजते हैं कि मैं इधर क्यों आया हूँ। अरे जो आप जिस घर में रहते हैं, जिनके बीच आप रहते हैं, जिनके साथ आप रहते हैं, आप उनके लिए क्या कर रहे हैं? गिव बेस्ट टू देम, उनको बेस्ट दीजिए।
हम्म।
जितना बेस्ट आप उनको देंगे, आपको अपने आप लक्ष्य मालूम पड़ता चला जाएगा, खोजना नहीं पड़ेगा आपको।
बिल्कुल।
जो जो व्यक्ति आपके संपर्क में आता है, है ना, मैं इसके लिए क्या कर सकता हूँ, व्हाट कैन आई गिव.
हम्म।
ज़रूरी नहीं हम हमेशा कैश और काइंड में ही दें, अच्छे शब्दों के माध्यम से भी हम उसको बहुत कुछ दे सकते हैं, उसके लिए प्रार्थना कर सकते हैं, उसे आशीर्वाद दे सकते हैं।
जी। हम्म। बिल्कुल। तो लाइफ में सक्सेसफुल होना सबके लिए इजी है, सबके लिए पॉसिबल है?
चाहत होनी चाहिए, पहली चाहत होनी चाहिए, फिर कीमत पे करने की हिम्मत होनी चाहिए, मेहनत भाई जो आप पाना चाहते हैं उसे जो लोग पा चुके हैं उन लोगों ने क्या इनपुट डाला है, कितनी मेहनत की है, आप में उतनी ताकत है इनपुट डालने की, मेहनत करने की, तो बिल्कुल चाहना होनी चाहिए ना।
<laughs> क्या कीमत? हम्म। हम्म। ओके। <laughs>
हाँ, खाली मुंह से बोलने से नहीं होगा। आप किसी से भी पूछिए, वो हर व्यक्ति कहेगा हमें हमको सफल होना है।
हम्म। हम्म।
हर व्यक्ति सफल होना चाहता है, सफलता हर व्यक्ति चाहता है, पर उसकी कीमत पे करना आप तैयार हैं क्या?
बिल्कुल।
जो उसे पाने के लिए जो देना होगा आपको, उससे आप देने के लिए तैयार हैं क्या?
हम्म। हम्म।
वो प्रश्न आगे का।
जी।
हाँ, देने के लिए तैयार है तो ऑफकोर्स यूल गेट।
हम्म। पर सक्सेस पाने के लिए जो लोग तैयार भी है, कोई अफर्मेशंस होते हैं?
देखो एफर्मेशन होते हैं, है ना, एफर्मेशन के आ, ताकत से ही हम आगे बढ़ पाते हैं, पर इकलौता एफर्मेशन काम नहीं करता, है ना।
हम्म। हम्म।
आपको कार्य भी करना होता है। जैसे आप स्विमिंग सीखना चाहते हैं, है ना, आप खाली एफर्मेशन दे रहे हैं मैं great swimmer, great swimmer, great swimmer, पानी में उतरना होगा,
<laughs> जी। हम्म।
है ना, स्विम करना होगा, प्रैक्टिस करनी होगी, समय देना होगा,
बिल्कुल। राइट। ओके। तो बिना मेहनत के तो कुछ भी पॉसिबल नहीं।
मेहनत तो कर आपको ऑफ कोर्स।
हम्म।
ओके, आपका लाइफ का पर्पस क्या है इस वक्त?
हम्म। सीधा सरल, जितने लोगों का जीवन संवार सकते हैं, खाली थोड़ा सोच में परिवर्तन करना और कुछ नहीं करना है।
हम्म।
जितना लोगों के, देखो जो मुझे मिला है मुझे बांटना है, बांटने इनफैक्ट कहें तो बांटने के लिए मिला है।
हम्म। हम्म।
लोगों का जीवन जितना सुंदर बन सकता है। अब देखिए जो भी स्पिरिचुअल गुरुज वगैरह जो होते हैं, हम लोग उनका भी सुनते हैं, सब सबका है ना।
हम्म।
तो अधिकांश लोग इस जीवन के बाद का जीवन सुन रहे हैं, हमारी मोक्ष प्राप्ति हो उस पर ज़्यादा फोकस रहता है।
हम्म।
हमारी मंशा ये है कि जो जीवन हमें मिला है उससे हमें किस तरह जीना है, क्योंकि यदि ये जीवन हमने अच्छा जी लिया तो आगे अच्छा ही अच्छा है,
हम्म। बिल्कुल।
है ना। जैसे पूरे साल आपने मेहनत कर ली तो एग्ज़ाम अच्छी जानी है, आगे अच्छा ही है।
बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म। पर, अ, हम क्योंकि इस podcast पे काफ़ी सारे ज्योतिष शास्त्र में जो, अ, बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट्स हैं उनसे भी बात करते हैं, एस्ट्रोलॉजी की सब बात करते हैं, एंड, अ, न्यूमरोलॉजी हो गई, एस्ट्रोलॉजी हो गई, इन सब चीज़ों की। तो एक जगह पे जहाँ पे हम कहते हैं कि शास्त्र में लिखा है कि हर इंसान अपना भाग्य लिखवा के आया है, दूसरी ओर हम ये भी ट्राई करते हैं कि हम सक्सेस पा लें, हमें लाइफ में बहुत धन चाहिए, बहुत गाड़ी, पैसा, मकान चाहिए बड़े-बड़े, वो पा ले। एंड बहुत सारे लोग पा भी लेते, जिनके शायद नसीब में नहीं भी लिखा था वो भी पा जाते। ये क्यों होता है फिर?
एज पर narayan shastra, जो हमारा शास्त्र है, वो कहता है कि हमारा भाग्य पेंसिल से लिखा हुआ है, नॉट पेन से, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप मिटा के जैसा चाहे वैसा भाग्य बना सकते हैं, है ना।
ओके।
आपको एग्जाम्पल दूंगी तो आपको इजी पड़ेगा समझने में, है ना। समझो पिताजी की कोई छोटी सी किराने की दुकान है, है ना, छोटी सी छोटी सी।
हम्म। हम्म।
अब बेटे को विरासत में वो मिला, उसी दुकान पर बैठता है वो, है ना।
हम्म।
तो भाग्य में क्या था उसके, वही किराने की दुकान छोटी सी, राइट है ना।
हम्म।
अब यदि वो उसको मेहनत करके उसको डिपार्टमेंट स्टोर में भी कन्वर्ट कर सकता है,
हम्म। जी।
भाग्य में तो छोटी सी दुकान थी। और ये भी है कि अगर काम नहीं किया तो वो भी हाथ से जाएगी।
हम्म। हम्म।
उसी छोटी दुकान को मेहनत करके डिपार्टमेंट स्टोर में कन्वर्ट कर सकता है कि नहीं कर सकता, है ना।
बिल्कुल कर सकता है,
और यदि मेहनत नहीं किया तो जो हाथ में है वो भी जाएगी हाथ से।
निकल जाएगा। हम्म।
तो भाग्य में तो छोटी सी दुकान थी ना, पर तुमने मेहनत करके क्या कर लिया उसको।
जी। हम्म।
<laughs> ओके।
हम्म।
अ, बहुत सारे
भाग्य को आप, और जैसे ज्योतिष शास्त्र में आप जो भी आपने इंटरव्यू किया होगा, हमारा शास्त्र ये कहता है, नारायण शास्त्र, कि आपका भाग्य प्रति पल प्रति क्षण बदलता है, प्रति पल प्रति क्षण।
हम्म। हम्म। जी।
आप इसमें आप देखो, आप पकड़ सकते हैं इस बात को कि अक्सर हमने देखा है कि पहुँचे ज्योतिष के पास से लोग जाते हैं, है ना, कि बहुत बड़ा ज्योतिष है, हम उसके पास जाकर आए, उसको दिखाई कुंडली, उसने जो बोला, राइट, दूसरे को दिखाई उसने अलग बोला, तीसरे को दिखाई उसने अलग बोला।
हम्म। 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 जी।
सेम टू सेम जनरली सुनने में नहीं आता कि इसने भी यही बोला था, उसने भी यही बोला। ये बहुत हमने तो नहीं सुना है ना।
हम्म।
ये फ़र्क कैसे आता है जब कुंडली तो वही है ना, है ना। आपने एक को दिखाया है ना, उस वक्त आपकी मानसिक अवस्था कैसी थी,
हम्म।
उसका रिफ्लेक्शन उस पर आता है।
जी।
और फिर दूसरे को दिखाया, चाहे अपने आधे घंटे बाद ही दिखाया हो, दो चार दिन बाद दिखाया हो, उस आधे घंटे के दौरान आपने यदि अच्छे कर्म किए तो उसकी रीडिंग में फ़र्क आएगा, गलत कर्म किए तो रीडिंग में फ़र्क आएगा।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
कि कर्म तो हम प्रतिपल प्रतिक्षण कर रहे हैं, विचारों से कर रहे हैं, वाणी से कर रहे हैं, व्यवहार से कर रहे हैं।
जी।
तो जो जो आप कर्म करते जाते हैं, भाग्य की रेखाओं और अपनी रास्ता बदलती जाती है, तो उसकी रीडिंग में फ़र्क आ जाता है।
ओके। हम्म। <laughs> बिल्कुल। मेरे एक बहुत फेवरेट ज्योतिष आचार्य है, उनका नाम अरुण पंडित जी है, तो मैं उन्हें अपने गुरु की तरह ही मानता हूँ।
हाँ।
उन्होंने मुझसे एक चीज़ कही थी और मुझे आज तक मेरे लाइफ में वो एक चीज़ है जिसे मैं मानता हूँ। उन्होंने मुझसे कहा था, जब मैं उनसे बहुत सवाल पूछ रहा था कि ऐसा होगा, ऐसा होगा, कैसा होगा, तो उन्होंने मुझसे कहा था जब भी कोई भी चीज़ तुम्हें लगे, परेशानी लगे, एक चीज़ याद रखना, आपके हाथ में जो भी लिखा हो, आपके एस्ट्रोलॉजिकल चार्ट्स में जो भी लिखा हो, एक नाम ले लो नारायण, सब बदल जाएगा।
अरे <laughs> आपको सब नारायण वाले ही मिलते हैं।
<laughs> शायद कृष्ण भगवान की कृपा है।
हाँ हाँ हाँ।
जी। अ, पर दीदी एक आपसे आखिरी सवाल पूछूंगा इस podcast के लिए। इस podcast के थ्रू ना मेरी एक, अ, अ, मैं मेरा लाइफ का पर्पज़ है कि मैं लोगों तक ऐसा नॉलेज ले जाना चाहता हूँ जो वो अपने लाइफ में अप्लाई कर सके और जो भी उन्हें चाहिए लाइफ में वो पा सके। आपके थ्रू, अ, मैं चाहता हूँ आप उन्हें एक ब्लूप्रिंट दे कि सुबह से लेके रात तक उनकी दिनचर्या क्या होनी चाहिए, सो that वो अपने लाइफ में खुशी पा सके, क्योंकि सबसे बड़ा सक्सेस तो वही है कि पीस, काइंडनेस, ये अपने लाइफ में आप ला सको।
देखो, यदि आप मैं आपको एक लाइफस्टाइल जचा के दूंगी, वो सब पर फिट नहीं बैठेगी, राइट है ना?
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
आपके घर में यदि चार मेंबर है सपोज, तो चारों का टेस्ट अलग अलग रहता है। एक सब्जी बन जाएगी तो सब नहीं खाने वाले, है ना?
<laughs> जी।
मेरा टेस्ट अलग है, उसका टेस्ट अलग उसका।
हम्म।
हाँ, ऐसी कोई चीज़ हम बता सकते हैं आपको कि वो अपने जीवन में शामिल कर वैसा जीवन जी सकते हैं जैसा वो चाहते हैं, यानी कुछ हद तक अपना जीवन संवार सकते हैं, है ना।
बिल्कुल। हम्म।
हमने आपसे शब्दों की ताकत के बारे में बात की, है ना। तो सुबह उठकर जैसे हर शास्त्र कहता है, हर जाति में कि प्रार्थना करिए ईश्वर की, उठते से भगवान से प्रार्थना करनी चाहिए।
हम्म।
तो यदि एक चीज़ हम अपने जीवन में करना शुरू कर दें, ओनली वन थिंग, कि आप सुबह जो नींद खुलती है, अभी आपने बिस्तर नहीं छोड़ा है, नींद खुली है, लेटे हुए हैं, है ना, आपको खाली मैक्सिमम एक मिनट लगेगा उस बात के लिए जो हम बताने चाह रहे हैं करने के लिए, कि जिनके साथ आप रहते हैं, जो आपके साथ रहते हैं ना, एक एक को विजुलाइज कीजिए।
हम्म। हम्म।
मदर है, फादर है, भाई है, वाइफ है, बच्चे हैं, जो भी फैमिली मेम्बर्स है, एक एक साथ नहीं विजुलाइज करना है, एक एक को, कि आज दिन भर में मैं इसके लिए क्या करूं ऐसा कि इसको अच्छा महसूस, इसे खुशी मिले, इसे सुख मिले।
हम्म।
छोटा सा कार्य कोई अप्रिशिएट ही कर दिया, रिस्पेक्ट ही कर दी, चरण ही छू लिए, जैसे पेरेंट्स के अपने चरण छू लिए, उन्हें अच्छा महसूस होगा, आपने वो कुछ नहीं किया है, है ना।
हम्म।
तो इनके लिए मैं ऐसा क्या करूँ, कोई भी एक कार्य, सारा दिन तो आप ले नहीं सकते हैं क्योंकि आपकी अपनी भी लाइफ है, तो विजुलाइज करना है उनको कि मैं इसका ऐसा क्या काम करूँ कि इनको खुशी मिले, है ना, सुख मिले, उन्हें अच्छा महसूस हो।
हम्म। जी। हम्म।
छोटे छोटे कार्य हैं, छोटे छोटे, वो डिसाइड कर लीजिए आप। आप रोज़ रिपीट कर सकते हैं, सेम चीज़ भी रिपीट कर सकते हैं, उसमें वेरिएशन भी कर सकते हैं।
हम्म।
और जब ये करके आप उठेंगे ना, अभी तो आपने किया ही नहीं, एक्शन में तो वो आया ही नहीं है।
हम्म।
जैसे आपने सोचा कि मैं प्रणाम करूंगा, कभी नहीं करता हूँ, पर अभी माथा टेक के प्रणाम करूंगा पेरेंट्स को, उनको अच्छा महसूस होगा, अभी किया नहीं है आपने, पर आपने थॉट में भी लेकर आया है आप, है ना, कि मैं अभी वर्क प्लेस पे जाने के बाद वहाँ से, जैसे समझो यदि कोई घर में अस्वस्थ है तो मैं तबीयत पूछूंगा फ़ोन करके, कैसे लग रहा है आपको, आपको पता है, आप एक फ़ोन करेंगे उन्हें अच्छा महसूस होगा, है ना, ये मैं करूँगा।
जी। हम्म। हम्म।
ये आपने डिसाइड भर करा है, करा नहीं है, पर जब आप उठेंगे आपको अच्छा महसूस होना शुरू हो जाएगा,
हम्म।
आप समझे, है ना।
जी।
और करने के बाद तो और अच्छा महसूस होगा। और जब ये अच्छा महसूस करते हैं हम, फील गुड का भाव जो आता है ना, हमें पता नहीं होता कि हम जीवन में कितनी अच्छी चीज़ों को आकर्षित कर लेते हैं अनजाने में।
हम्म।
कई बार हम रात को सोचते हैं, अरे आज का दिन तो बहुत अच्छा गया, आज बहुत काम हो गए। तो आप ज़रा सोचिए, सुबह मैंने क्या किया था, शुरुआत में क्या किया था। आप एक दो घंटे का ये सोचेंगे ना, रिकलेक्ट रिकलेक्ट करेंगे आज मैंने ये ये चीज़ की थी और सब अच्छा अच्छा होता चला गया।
हम्म।
और किसी दिन ऐसा भी होता है, आज पता नहीं किसका मुंह देख लिया जो है ना, पर आपको ये नहीं पता था दर्पण ही देखा था हमने तो।
<laughs>
<laughs> ऐसा
जी।
तो अच्छे शब्दों को और वो सोच के यदि आप एक एक को फैमिली मेम्बर को लाइए और वो करिए, फिर अपना दिन देखिए।
ओके। हम्म। हम्म।
और सामने वाले को खुश करने के लिए आपको बड़े बड़े उपहार देना ऐसा नहीं है। रिस्पेक्ट है, एप्रिसिएशन है, ये बहुत बड़े उपहार हैं।
जी।
और आपको यदि सीक्रेट दे रही हूँ आपको जीवन का, अभी तक मैंने डिस्क्लोज नहीं किया सीक्रेट वाला, आपको दे रहे हैं। जीवन में आगे बढ़ना है तो जब भी देखो, आजकल तो सारी बातें हमारी फ़ोन पर होती है, पर्सनल तो होती नहीं किसी से भी ना।
हम्म।
आप अपने पेरेंट्स से बात करें, उनका फ़ोन आया है ना। अब यदि आपसे कोई सीनियर का किसी का फ़ोन आया, जस्ट अटेंटिव हो जाते हैं आप, जो वर्क प्लेस में जो सीनियर है उनका जो जस्ट अटेंडर है, सर का फ़ोन है, बहुत अटेंड हो जाते हैं।
हम्म।
आपके पेरेंट्स का, माँ का फ़ोन आया, आपके पिताजी का फ़ोन आया, कई बार आप डिस्कनेक्ट कर देते हैं, बाद में बात कर लूँगा, है ना।
हम्म।
बहुत मेजर कार्य है, आपने फ़ोन रख काटा है, वो एक बात अलग है, है ना। पर आप अक्सर रैंडमली भी काट देते हैं, बराबर है। बात गप्पे मार रहे हैं बाद में,
जी। जी। हम्म।
वो अनादर है। रिसीव दैट कॉल, पहली बात। और लेटे लेटे पसर के बात नहीं करना है।
हम्म।
आदर्श आपकी बॉडी लैंग्वेज उनसे बात करने, उन्हें दिखाई नहीं दे रहा है, पर आपकी बॉडी लैंग्वेज रिस्पेक्टफुली हो जानी चाहिए उनसे बात करते हुए।
हम्म।
यदि खड़े होके बात करते हैं, रिस्पेक्ट देकर बात करते हैं, है ना, बातें आपकी वही रहेगी, पर यदि बॉडी लैंग्वेज आपका संवर गया, आपका जीवन बन जाएगा।
ओके।
You can try.
जी बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है। अ, दीदी एक आखिरी सवाल जो मुझे पूछना था एक्चुअली, जो मैं नहीं पूछ पाया इसके पहले, नारायण शास्त्र की आपने बात की, अ, मुझे जानना है कि नारायण सच में है कौन?
एक पावर है, एक शक्ति है, भगवान है आपके, आपका आसान होगा समझना, है ना, जिसको आप भगवान श्री कृष्ण कहते हैं या जिस भगवान को आप मानते हैं, दैट, पर उसका कोई रूपरेखा नहीं है, निराकार, बस नारायण नारायण लिखा हुआ है, उसको हम लोग पूछते हैं।
हम्म। हम्म। हम सबके अंदर नारायण है।
सबके अंदर है।
उसकी संतान है तो उसका अंश भी हमारे भीतर है।
हम्म। हम
बचपन से बचपन से ही सिखाया जाता है ना कि हमें हर व्यक्ति में भगवान के दर्शन करने चाहिए, ईश्वर के दर्शन करने चाहिए।
जी। हम्म।
तो जब शास्त्र इस चीज़ें कह रहा है तो इसका अर्थ उसको है हमारे भीतर है।
हम्म।
खाली ये है कि यदि कोई अच्छा व्यवहार करता, देखो है ना, यदि हम सही उचित कार्य कर रहे हैं तो हम नर से नारायण बन जाते हैं,
हम्म।
है ना। और यदि हम गलत कार्य करते हैं तो मानव से दानव बन जाते हैं।
<laughs>
ये तो हमारे ऊपर निर्भर करता है।
बिल्कुल।
हम्म
पर हम भूल क्यों जाते हैं हमारे अंदर नारायण है।
हम्म। देखो, इसलिए कि हैबिट में नहीं है, आदत में नहीं है।
हम्म।
अब जैसे आजकल सीसीटीवी कैमरे की का सिस्टम है है ना, तो हर जगह हम अवेयर रहते हैं कि लिफ्ट में लगा हुआ है, बड़ी बड़ी सोसाइटी में तो सीढ़ियों में भी लगा होता है।
हम्म। जी। हम्म।
आप बहुत प्रिकॉशन के साथ चलते हैं, राइट, कि यहाँ सीसीटीवी कैमरा है आपके, और उस क्योंकि आप उसके प्रति अवेयर हैं कि आपको अपना एक्शन सही रखना है।
हम्म। हम्म।
और इसके प्रति आप अवेयर नहीं कि अंदर भी, मेरे अंदर भी ईश्वर है, सामने वाले में भी ईश्वर है, अवेयर नहीं है, पता सब है, मालूम है सब चीज़ें, कोई नई बात नहीं है, बट आप जागृत नहीं है बस।
हम्म। मैंने देखा है कई सारे लोग नारायण से, भगवान से डरते हैं और कुछ लोग होते हैं जो भगवान से बहुत प्रेम करते हैं।
हम्म।
तो भगवान से डरना चाहिए या प्रेम करना चाहिए, क्या करना चाहिए?
देखो, जिस अवस्था में आपको भगवान नज़दीक लगते हैं उस अव, वो अवस्था आपकी सही है।
हम्म। ओके।
यदि डर के आपको लगता है कि मुझे डर लग रहा है तो मैं भगवान का स्मरण कर लेता हूँ, दैट इज़ राइट.
हम्म। हम्म।
और यदि आपको लगता है भगवान से प्रेम करते वक्त मुझे ज़्यादा मैं जप कर पाता हूँ, यू आर राइट.
हम्म। कोई एक सही तरीका नहीं है।
नहीं, ऐसा कोई बंधन नहीं है।
हम्म।
जैसे आ, मैंने मेरे पिताजी से, वो तो बहुत शास्त्र पढ़ते थे और उनकी उनकी ये व्यवस्था थी कि आप अगर भगवद गीता उनके सामने रख दो और आप जैसे हम लोग सिचुएशन देख के फिल्मी गाना गा देते हैं ना, झट निकल आता है मुंह से, है ना, उनके भागवत के, रामायण के दोहे ये सब निकलते थे उनके मुंह से।
हम्म। जी। हम्म।
कोई सिचुएशन देखी तो भागवत कथा का कोई प्रसंग या वो उनके मुंह से झट निकलता था, वो रिलेट करते थे उस चीज़ को।
हम्म।
तो मैंने उनसे पूछा था कि मैं सारे समय, ये बात लगभग तीस साल पहले की है, मैंने उनसे पूछा था कि नाम स्मरण तो मैं भी करती हूँ, आप भी करते हैं, कांस्टेंट करते थे ना, मैं भी करती हूँ, पर सारे दिन मैं जप करते वक्त उस टाइम मुझे राम राम इक्कीस वगैरह सिस्टम नहीं था डेवलप, आधा घंटा जप किया, एक घंटा जप किया, ये इस तरह से बांटा करती थी मैं।
हम्म। हम्म।
तो आधा घंटा छोटे बेटे के लिए प्रार्थना, आधा घंटा बड़े बेटे के लिए प्रार्थना, इस तरह से।
जी।
तो मैंने कहा यदि मैं इस तरह करती तो मेरे जप ज़्यादा होते हैं, यदि आप मुझे बिना किसी कारण के जप करने बोलोगे तो मेरे से नहीं होता है, और यदि मैंने बोल दिया आधा घंटा बच्चे के लिए है तो मुझसे वो एकदम नॉन स्टॉप होगा, फिर मैं पूरा ध्यान रखती हूँ।
हम्म। हम्म।
तो पर ये तो मेरा मांगना हो गया ना, है ना, मतलब से कर रही हूँ मैं प्रार्थना।
बिल्कुल।
तो उन्होंने बहुत अच्छा उत्तर दिया था कि चाहे मतलब से कर रही हो, कांस्टेंट उससे मांग रही हो तुम, है ना, फिर भी उसका स्मरण कर रही हो।
हम्म।
स्मरण करना प्राथमिकता है, भगवान का नाम जब तुमसे हो रहा है ये प्राथमिकता है, चाहे मांगती रहो पर करती रहो।
ओके।
तो वो उनकी कहे वो बातें वो सारी सिस्टम में हम कहेंगे संस्कारों में चली गई है।
हम्म।
हाँ हाँ
जी, जी। हम्म। हमने शुरुआत आपके पिताजी से की थी, शायद podcast का अंत भी आपके पिताजी से हो रहा है, तो बहुत एक अच्छे नोट पे एंड हो रहा है।
हाँ।
अ, दीदी आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा मुझे, आपकी एनर्जी बहुत काइंड है, बहुत पीसफुल है, एंड आई होप सो कि सबको यहाँ पे फील भी हुआ वो, एंड जो हमारे दर्शक भी देख रहे हैं उन्हें भी फील हुई होगी ये पीसफुल एनर्जी। अ, दीदी थैंक यू सो मच ये एपिसोड करने के लिए। Narayan Narayan,
Thank you very much, thank you, God bless you. खूब प्रगति करो, खूब उन्नति करो, ढेर ढेर सारा आशीर्वाद, ढेर सारा आशीर्वाद।
thank you, thank you so much.
Narayan Narayan love हमारा एक मंत्र है, हम लोग बोलते हैं जो love you like you respect you, love you like you respect you, love you like you respect you.
Narayan Narayan दीदी जी।
ढेर सारा प्यार, धन्यवाद और आशीर्वाद।
Thank you so much.
Narayan Narayan.